हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सभी लोग? मैं engineer Deepak Sharma, GS planet classes Jaipur के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं। और आपके इंतजार की जो है घड़ियां खत्म हुई। काफी दिनों से जो है स्टूडेंट के आ रहे थे, सर आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तो बिल्कुल अब आपके बीच में दोबारा से आ चुके हैं। तो एक बार जितने भी स्टूडेंट जो है जुड़े हुए हैं, एक बार शेयरिंग करेंगे भाई बढ़िया तरीके से, है ना। बिल्कुल, Deepak Bugalia, miss Manu good morning, miss Pooja good morning. जल्दी जल्दी भाई, है ना, शेयरिंग कर देंगे एक बार सभी लोग फटाफट से, व्हाट्सएप स्टेटस लगाओ, ठीक है। माहौल बनना चाहिए, वही आगाज होना चाहिए जिस तरीके से पहले Physics का आगाज चल रहा था, अंजाम तक पहुंचे थे, दोबारा से वही अंदाज आपको दिखाना है। तो एक बार जल्दी से सभी लोग शेयरिंग कर देंगे। बिल्कुल सभी को गुड मॉर्निंग सर, आपकी याद आ रही थी, बिल्कुल आ गया ना, अब मैं खुद ही आ गया, याद क्या करेगी इसमें, ठीक है। दीक्षा प्रजापत, सिमरन, अशोक, ठीक है भाई, ठीक है ठीक है, शेयरिंग करो फटाफट से, है ना। ये नंबर थोड़े से अच्छे नहीं लगते, आपको पता है, आग पैदा होगी तभी तो जो है हम दहाड़ेंगे, और जब दहाड़ेंगे तभी तो तुम लोग नीट और एम्स में जाकर के दहाड़ोगे रे नालायक और मेरे धतूरो लो। सुन लिया क्या? चलिए साहब, तो सभी को गुड मॉर्निंग है। सर एमपी के बच्चे भी पढ़ सकते हैं? बिल्कुल, क्यों नहीं पढ़ सकते? एमपी वालों को क्या मना कर रखा है कि पढ़ने के लिए? सभी लोग पढ़ सकते हैं। हाँ भैया, Physics वही है, ऑल ओवर इंडिया वही Physics चलती है ना। ऐसा तो है नहीं कि कहीं राजस्थान में अलग चल रही है, यूपी में अलग चलेगी, बिहार में अलग चलेगी, वो ही Physics चलेगी, वो ही धुन बजेगी और वो ही धुन सुननी है सभी को, ठीक है। चलो क्लास स्टार्ट करते हैं अपन अब, ठीक है। आप लोग शेयरिंग करते रहो, माहौल बनाते रहो। तो बेटा वो देखो, आज थ्योरेटिकल क्लास है और आज का जो टॉपिक है बहुत ही लाजवाब है, जिससे नीट में कम से कम दो क्वेश्चन आते ही आते हैं, और एम्स में बात करें तो एम्स में भी उस टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं। और आज एक क्लास, ये जो आज की क्लास होने वाली है, ये आपको दो सेकंड में एक बहुत टिपिकल जो क्वेश्चंस लगते हैं उनके आंसर निकालने के लिए, और इससे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो इस बात का ध्यान रखना कि आज की क्लास बड़ी इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक बने रहना है। आज कुछ अपने चुनिंदा जो है अच्छे अच्छे कंसेप्ट और ट्रिक सिखाऊंगा मैं आपको, तो इसलिए सभी लोग जो है ध्यान से देखना और समझना। तो बात कर रहे हैं अपन बेटा, आज का जो चैप्टर ले रहे हैं अपन, पहले भी मैंने एक जो नीट और एम्स के हिसाब से डेमो दिया था, वो दिया था एनएलएम को लेकर के, Newton's law of motion को लेकर के। इलेवेंथ का जो चैप्टर होता है Newton's law of motion, उससे रिलेटेड है ये, ठीक है।
क्लियर है? चलने दो, हाफ सेंचुरी ठुक जानी चाहिए रे, है ना, क्योंकि टॉपिक लाजवाब है। नीट में उठा के देख लेना या एम्स में उठा के देख लेना, हर ईयर के पेपर में यहाँ से क्वेश्चन मिले हैं, यहाँ से क्वेश्चन मिले हैं। और मैं आपको एक आसान सी ट्रिक से इसको बहुत आसानी के साथ में समझा दूँगा, इसलिए ध्यान से देख लेना बेटा। तो एनएलएम में आपने एक टॉपिक पढ़ा होगा, वो होता है पुली स्ट्रिंग सिस्टम। बाइलैंग्वेज लेके चलेंगे, इसलिए ज्यादा दिमाग पर लोड मत लेना, ठीक है। रस्सी घिरनी निकाय, और ध्यान से समझना बेटा, फोकस करना क्लास पर, ठीक है। चलिए साहब, इसकी हम बात करेंगे, इसकी हम बात करेंगे, ठीक है जी। तो टॉपिक है हमारा पुली स्ट्रिंग सिस्टम, और इसके लिए आपने सीधे क्वेश्चनों से डिस्कस करूँगा मैं आपको, थ्योरेटिकल के कंसेप्ट में बताऊँगा, लेकिन सीधे क्वेश्चनों से डिस्कस करेंगे। आपने इस तरीके के क्वेश्चंस देखे होंगे कि जैसे साहब ये कोई रूफ हो गई और यहाँ पर साहब आपके एक पुली कनेक्टेड होती है, यहाँ पर एक पुली कनेक्टेड होती है आपकी, उस पुली से जो है स्ट्रिंग कनेक्ट होती है, यानी कि रस्सी। कुछ देखा है ऐसा? हाँ, और उससे दो मास कनेक्टेड होते हैं। मैंने कह दिया ये एम वन मास वाली बॉडी है, ये एम टू मास वाली बॉडी है। बात क्लियर है? ध्यान से देखिएगा, नीट एम्स में आए हुए क्वेश्चंस से ही डिस्कशन कर रहा हूँ, थ्योरी नहीं है, सीधा क्वेश्चन करेंगे। पहले इसका बेसिक मेथड बताऊँगा जो आपको दुनिया सिखाती है, और फिर एक दो सेकंड में एक ट्रिक सिखाऊँगा जिससे आपका आंसर तुरंत आ जाएगा, ठीक है। तो ध्यान से देखते रहना और फोकस करना, फोकस करना भाई, ठीक है जी। चलिए, तो यहाँ पर देखिएगा कि एक पुली है यानी घिरनी है। अब पुली तो आप जानते ही होगे, जब गाँव की गोरी पानी लेने जाती है ना कुएँ पे बेटा, हाँ, तो रस्सी जो खींचती है वो तो बीच में एक पुली होती है, घिरनी होती है। अब गाँव में तुम उसको क्या कहते हो वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन भाई साहब होती है ना चकती सी जो घूमती है, रस्सी ऊपर आती है, तो वो गाँव की गोरी वाली पुली की ही बात कर रहे हैं, है ना। ये घिरनी है, क्लियर है। और इससे दो मास कनेक्टेड है, एम वन और एम टू, क्लियर। अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, क्वेश्चन ये आता है कि मान लीजिए M one is greater than M two है, इधर वाला मास ज्यादा है इस दूसरे मास से, M one is greater than M two है। ये जो पुली मानी जाती है बेटा जी, ये जो पुली मानी जाती है ये कैसी मानी जाती है? एक तो मानी जाती है फ्रिक्शनलेस, यानी कि घर्षणहीन। कैसी मानी जाती है? घर्षणहीन। और एक मानी जाती है मासलेस।
कहने को द्रव्यमानहीन। इन क्वेश्चनों में पुली कैसी होती है? घर्षणहीन होती है और द्रव्यमानहीन होती है, है ना, फ्रिक्शनलेस होती है और मासलेस होती है। तो उसमें फिर बात ऐसी आती है कि जब m1 ग्रेटर देन m2 है तो m1 मास वाली बॉडी नीचे जाएगी, m2 मास वाली बॉडी ऊपर जाएगी, है ना। M1 ग्रेटर देन m2 है, जैसे तराजू होता है बेटा, वो तराजू का जो पलड़ा भारी होता है वो तो नीचे जाता है और दूसरा वाला ऊपर जाता है। तो जिस एसेलरेशन से नीचे जाएगा एक पलड़ा, उसी एसेलरेशन से दूसरा वाला ऊपर जाएगा, लेकिन कब जाएगा? जब पुली कैसी हो, फ्रिक्शनलेस और मासलेस हो। बात समझ में आ गई? क्लियर है? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। फोकस करते रहो बेटा, कमेंट पे मैं बीच बीच में बाद में ध्यान दूँगा, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसलिए सभी लोग फोकस करेंगे। और हाफ सेंचुरी तक पहुंचाना आप लोगों की जिम्मेदारी है, क्योंकि आपको पता तो है ही, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, देख चुके हो। जितना आप मुझे सामने दर्शक दिखाओगे उतना ही अच्छा जो है मैं खेलूँगा। अब तुम्हारी चॉइस है, है ना, तो देखते रहिए। तो यहाँ पर मैंने कह दिया कि M1 मास वाली बॉडी जो है विद एन एसिलेशन ए नीचे जाती है और M2 वाली जो है वो एसिलेशन यानी कि ए त्वरण से ऊपर जाती है। जब पुली आपकी फ्रिक्शनलेस मासलेस है तो दोनों तरफ के त्वरण क्या होंगे बेटा जी? बराबर। ध्यान से सुन लेना, अगर पुली घिरनी अपनी कैसी है, द्रव्यमानहीन और घर्षणहीन है, तो दोनों तरफ के त्वरण बराबर के होंगे। अगर ऐसा नहीं होता तो दोनों तरफ त्वरण बराबर नहीं होगा, एसिलेशन सेम नहीं होगा। समझ में आ गई यहाँ तक बात? चलिए, तो क्वेश्चन में इस टाइप के क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जाता है कि भैया एसेलरेशन क्या होगा? क्या पूछा जाता है बेटा? एसेलरेशन पूछा जाता है। आज अगर कोई भी बच्चा घर पे बैठा देख रहा है और वो किताब खोल के देखेगा तो ये क्वेश्चन नीट में आया हुआ है। आप बुक खोल करके देखिए, नीट एम्स में ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना, ध्यान से समझना। सबसे पहले जो दुनिया पढ़ाती है, जो बेसिक मेथड है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, उसको देखिएगा। पर सर उसका मास एंड फ्रिक्शन तो होगा ना, ऐसे मानते हैं क्या सर? बिल्कुल उदित, मास वाली भी बात करेंगे कि अगर पुली का मास हो तो क्या होगा, लेकिन सबसे पहले अपन बेसिक से बात करेंगे क्योंकि सीधा डायरेक्ट वहाँ तो ले जाकर के बिठा नहीं सकता, ठीक है। तो आपको सबसे पहले इसको फ्रिक्शनलेस मासलेस वाला बताएँगे, उसके बाद यदि इसका भी मास हो पुली का तो क्या होगा वो भी बताऊँगा, सब होगा। अभी तो शुरुआत है, अभी तो धीरे धीरे देखो होता है क्या। बस ये नंबर जो है ना, ये नंबर मुझे दिखते रहने चाहिए, ठीक है। हाँ सर आया था, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए आगे, अब यहाँ पर देखिए बेसिक मेथड जो आपको टीचर बताते हैं वो क्या होता है वो मैं आपको समझाता हूँ। आपको सबसे पहले यह कहा जाता है कि इसमें जितने भी बल लग रहे हैं वो सारे बलों को दिखाना है आपको। कैसे दिखाना है साहब? आपको पता है बेटा इसका भार बल नीचे लगेगा एम वन जी और इस एम टू वाले का भी नीचे लगेगा एम टू जी। ये तो आंख का अंधा भी लगा देगा वेट फोर्स, सब लोग लगा देंगे वेट फोर्स कि एम वन वाले का तो नीचे लगेगा एम वन जी और एम टू वाले का भी लगेगा नीचे की तरफ एम टू जी। ठीक है सर, नॉर्मल रिएक्शन का रीजन बता दो। अरे रुक जाओ, अभी प्लेन वाला आने दो, बता दूँगा, पहले इसको सीख लो। इसको सीखने के बाद सारी चीज पढ़ानी है। आप भी यही हो, मैं भी यही हूँ, एक क्लास की बात तो है नहीं, आगाज चालू हो चुका है, अब ऐसे ही रोज पढ़ेंगे, तो देखते जाओ, जो सिखा रहा हूँ उसको देखो। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर ये एम वन जी हो गया और ये एम टू जी हो गया, वेट फोर्स नीचे की तरफ। इसके बाद बेटा ये स्ट्रिंग है, रस्सी है, रस्सी में क्या लगेगा? तनाव, टेंशन फोर्स। और टेंशन फोर्स की बात मैं पिछले वाली क्लास में कर चुका हूँ कि टेंशन फोर्स कैसे जनरेट होता है, मैं बता चुका हूँ। मैंने जो पहली क्लास पढ़ाई थी एनएलएम की, है ना, दीपावली से पहले जो एक डेमो गया था नीट का, उसमें बता चुका हूँ टेंशन फोर्स का जो रीजन होता है वो इंटरमोलेक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स होता है, अंतराण्विक आकर्षण बल होता है। और इसकी दोनों तरफ दिशा क्यों बनाते हैं इसको भी मैं पुरानी क्लास में बता चुका हूँ, यूट्यूब पर है वो क्लास, आप देख सकते हो। तो यहाँ पर टेंशन टी जो है वो दोनों तरफ लगेगी, है ना भाई। किसी रस्सी से, किसी जो है तार से, किसी वायर से आप किसी मास को कनेक्ट करते हो तो तार में खिंचाव उत्पन्न होता है कि नहीं होता? कैसे? कि वो मास के कारण पहले नीचे जाता है, है ना, पहले तो मास नीचे, ऐसे ऐसे ऊपर नीचे मोशन होती है कि नहीं होती भाई? हाँ जी, बॉडी की मोशन होती है ना ऐसे ऊपर नीचे। तो पहले भार बल के कारण नीचे की तरफ गया तो नीचे की तरफ जो है तनाव उत्पन्न हो गया, फिर वापस से जितना जाना था उतना चला गया। अब उसके बाद क्या होगा, जो मॉलिक्यूल है, जो अणु है किसके, वायर के, उनके मध्य में क्या होगा साहब, अंतराण्विक आकर्षण लगेगा तो वो पिंड को ऊपर खींचेगा। तो टेंशन जनरेट हो गई ना, मैं इधर चला, मैं उधर चला, मैं जाने कहाँ किधर चला। हाँ जी, कोई मुझे पहले इधर खींच रहा है, फिर कोई मुझे बाद में इधर खींच रहा है, मेरे लिए क्या हो गया, दोनों तरफ तनाव उत्पन्न हो गया ना बेटा, मैं जाऊँ तो जाऊँ कहाँ। समझ में आ रही है ना बात? तो इसलिए टेंशन फोर्स की डायरेक्शन दोनों तरफ बनाई जाती है। टेंशन फोर्स मैं पहले भी समझा चुका हूँ आपको, तो इसको रिपीट नहीं करेंगे ज्यादा। अब देखिएगा ये बल लग गए, इसके बाद में अब कहेंगे सर हमें कैसे पता चलेगा? अरे ये तो आँख के अंधों को भी पता होता है कि जब वेट लटक रहा है तो इसका भार बल तो होगा ही होगा।
और रस्सी है तो रस्सी में तनाव होगा ही होगा, खिंचाव तो उत्पन्न होगा ही होगा। बात समझ में आ गई? हाँ जी, बिल्कुल, due to intermolecular force Mahira, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, टेंशन फोर्स जनरेट हो गई। चलिए साहब, अब यहाँ पर आपको टीचर समझाता है, पहले देखो बेसिक वाला बता रहा हूँ, है ना, ये बच्चे जो इधर उधर भाग रहे हैं ना, ये नालायक को ऐसी गलती मत करो, क्योंकि अभी बेसिक वाला बता रहा हूँ, इसके बाद में एक लाइन में एक इस क्वेश्चन का आंसर बता दूँगा, एक लाइन में कैसे निकालना वो भी बता दूँगा। पहले जो बेसिक आपको दुनिया पढ़ाती है उसको देख लो एक बार, ठीक है। तो अब क्या होगा साहब, अब ये होगा <clears throat> कि आपको टीचर ने एक बात बताई होगी कि Physics में पढ़ाया कम जाता है, डराया ज्यादा जाता है। तो मास्टर कहते हैं कि ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले एफबीडी बनाओ, है ना, एफबीडी। अब एफबीडी का मतलब क्या है भाई, स्टूडेंट सोचता है, तो एफबीडी होता है बेटा फ्री बॉडी डायग्राम। क्या होता है? फ्री बॉडी डायग्राम, यानी कि मुक्त पिंड आरेख। अब स्टूडेंट यहाँ आकर फिर डरने लग जाता है कि मास्टर ने पता नहीं क्या बनाने के लिए कह दिया मुक्त पिंड आरेख, ये क्या होता है? अरे कुछ नहीं है बेटा, एफबीडी का मतलब यह है कि जैसे मुझे M1 वाले की बनानी है, एफबीडी फॉर M1 create करना है, तो कुछ नहीं करना, इस पिंड को उठा करके रखो इधर, और इस पर जितने भी फोर्सेस, जितने भी बल जिन दिशाओं में लग रहे हैं, जिस मैग्नीट्यूड के साथ, उनको रिप्रेजेंट कर दो। जैसे इस M1 वाले पर कौन कौन से फोर्स लग रहे हैं बेटा, नीचे की तरफ M1G, और ऊपर की तरफ देखना जरा क्या लग रहा है, ऊपर की तरफ लग रहा है टेंशन टी लग रहा है, और ये जा किधर रहा है, नीचे की ओर। समझ में आया? एफबीडी का मतलब कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। एफबीडी का मतलब यह है कि जो बल उस पिंड पर लग रहे, उस बॉडी पर लग रहे, उनको with magnitude with direction denote कर दीजिए आप, ठीक है। जैसे यहाँ पर एम वन जी नीचे लग रहा है, टेंशन टी ऊपर लग रही है। अब कोई कहेगा सर नॉर्मल रिएक्शन, अविलंब प्रतिक्रिया सर, तो अविलंब प्रतिक्रिया बेटा तल से लगती है और तल के लंबवत लगती है। दो बात दिमाग में बैठा लेना, फिट फिट बिठा लेना इस बात को। नॉर्मल रिएक्शन हमेशा प्लेन से लगती है, है ना, और परपेंडिकुलर टू दी प्लेन लगती है। कई कहते हैं महारथी भार बल से लगती है नॉर्मल प्रतिक्रिया। कई मैंने देखा है, कई को पढ़ाते हुए देखा है, वो क्या करते हैं कि एमजी के अपोजिट डायरेक्शन में लगती है नॉर्मल रिएक्शन, अविलंब प्रतिक्रिया लगती है भाई साहब, तल पे होती है तो लगती है, भार बल का से कोई लेना देना नहीं है बेटा नॉर्मल रिएक्शन का। ध्यान से सुन लेना इस बात को, कोई पूछे ना तुमसे कि क्या भार बल और अविलंब प्रतिक्रिया दोनों एक्शन रिएक्शन फोर्स है, क्रिया प्रतिक्रिया बल है, तो आप कहोगे नहीं है, नहीं है, है ना। Normal reaction and Tension force, tension force क्या, weight force are not a action reaction force, क्रिया प्रतिक्रिया बल नहीं है, ठीक है। नॉर्मल रिएक्शन का लेना देना किससे होता है बेटा? प्लेन से होता है। प्लेन पे कोई बॉडी होगी नॉर्मल रिएक्शन लगेगी, और कैसे लगेगी? परपेंडिकुलर टू दी प्लेन लगेगी, यानी कि तल के लंबवत लगेगी। इस बात को ध्यान रख लेना। अच्छा ठीक है, चलिए साहब, चलिए चलिए चलिए, बिल्कुल सभी को गुड मॉर्निंग है। ध्यान से देखते जाओ, आनंद लेते जाओ और मजे से पढ़ो भाई, है ना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक से शुरुआत की है। जिस चैप्टर को दुनिया पढ़ाने से डरती है उसी से शुरुआत की है नीट में और एम्स के लिए, है ना, इसलिए देखते रहो। चलिए, तो यहां पर एम वन जी नीचे की तरफ, टेंशन टी ऊपर की तरफ, ए नीचे की तरफ। अब यहां से एक इक्वेशन बनानी है आपको, और वो इक्वेशन क्या बनेगी मैं बना देता हूं। M one G minus T बराबर एम वन ए, ये बनेगी। M one G minus T बराबर एम वन ए। आप कहो गुरुजी कैसे, हमें तो नहीं आई समझ में। कोई बात नहीं, इधर देखो, ये एम मास की बॉडी बेटा 15 न्यूटन इधर लग रहा है, 10 न्यूटन इधर लग रहा है। मैं पूछूं बताओ ये वस्तु किधर जाएगी, ये बॉडी किधर जाएगी? आप कहोगे सर इधर जाएगी। लार्ज मैग्नीट्यूड का फोर्स इधर लग रहा है, उधर जाएगी। ठीक है साहब, मैं पूछूं कितने से जाएगी? आप कहोगे सर 5 न्यूटन से जाएगी। बिल्कुल बात सही है। कैसे निकाला महारथी हो, कैसे निकाला कि 15 माइनस 10 बराबर 5, यही तो किया महारथी हो। तो बॉडी किधर जा रही है? नीचे जा रही है। कौन सा ज्यादा? एम वन जी ज्यादा। किससे ज्यादा? टी से ज्यादा। कितना ज्यादा? रिजल्टेंट के बराबर, परिणामी के बराबर। ठीक है, ये ऐसे इक्वेशन बनाई कि नीचे जा रही है एम वन जी ज्यादा, किससे ज्यादा? टी से, तो M one G minus T ये किसके बराबर आएगा? रिजल्टेंट, यानी कि एम वन ए के बराबर। समझ गए क्या इक्वेशन बनाना? अरे समझ गए क्या? हाँ क्लियर है भाई, समझ में आ रहा है सबको कि कौन सा बल एम वन जी नीचे लग रहा है, टी ऊपर लग रहा है, जा किधर रही है? नीचे की ओर जा रही है। कौन सा ज्यादा? एम वन जी ज्यादा, किससे ज्यादा? टी से ज्यादा। कितना ज्यादा? रिजल्टेंट के बराबर, तो M one G minus T बराबर एम वन ए। ठीक है भैया, जो जानते हो ना उसी से पूरी Physics पढ़ाऊंगा। ये देख लो, ये तुम जानते हो, अगर मैं ये नहीं बताता तो ये तो तुम जानते ही हो, 15 न्यूटन से इधर जा रही है, 10 न्यूटन अपोजिट डायरेक्शन में, कितने से जाएगी? 5 न्यूटन से, तो बस वही तो है ये चीज। ठीक है साहब, तो इस तरीके से हमने इसकी एफबीडी बना ली और ये पहली इक्वेशन बन गई। अब देखिएगा, अब दूसरे वाले के एफबीडी बनाएंगे, अब दूसरे वाले के एफबीडी बनाएंगे तो एफबीडी फोर एम टू।
M2 मास वाले की फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं। बना लो साहब, कौन सी बड़ी बात है, देखो साहब क्या बनेगा। ये M2 मास वाली बॉडी, इस पर भी नीचे कौन सा बल लग रहा है, M2G, ऊपर की तरफ कौन सा लग रहा है बेटा, T, और जा किधर रहा है ये ऊपर, देख लो चाहो तो दिखा देता हूं, देखो देखो M2G नीचे लग रहा है, T ऊपर लग रहा है, T ऊपर। अब कई बच्चे मत कह देना कि साहब T तो देखो ना नीचे लग रहा है, अरे नीचे तो ऊपर वाली रस्सी पे लग रहा है, इस बॉडी से जो कनेक्ट है रस्सी स्ट्रिंग उस पे तो ऊपर ही लग रहा है ना T, तो भाई साहब T ऊपर M2G नीचे, A त्वरण ऊपर की तरफ। चलिए साहब बहुत बढ़िया बन गया। चलो नॉर्मल रिएक्शन लगेगी क्या? नहीं लगेगी। क्यों? तल पे नहीं है, प्लेन पे नहीं है, नहीं लगेगी ना भाई, नहीं लगेगी। Clear sir, clear sir, clear sir, धन्यवाद, देखते रहिए। तो यहां पर अब इक्वेशन क्या बनेगी बेटा जी, इक्वेशन ये बनेगी, जा किधर रहा है ऊपर, यानी कौन सा ज्यादा, टी ज्यादा, किससे ज्यादा, M2G से, कितना ज्यादा, T माइनस M2G बराबर M2A। समझ में आया क्या? जा किधर रहा है ऊपर, कौन सा ज्यादा, T ज्यादा, किससे ज्यादा, M2G से, तो T minus M2G equal to resultant, resultant यानी परिणामी कितना आएगा, M2A। क्लियर है? तो बन गई साहब इक्वेशन, ये हो गई हमारी दूसरी इक्वेशन। ये मैं इसलिए सिखा रहा हूं बेटा, आपको एफबीडी बनाना आना चाहिए। मैं चाहता तो इसको डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक से करा देता, एक एक सेकंड में आंसर आते रहते तुम्हारे, लेकिन मैं क्यों सिखा रहा हूं, क्योंकि इस चैप्टर में क्वेश्चन जब आते हैं तो आपको एफबीडी बनाना आना चाहिए, फ्री बॉडी डायग्राम क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए। क्या होता है फ्री बॉडी डायग्राम, कि जिस पिंड पर जितने भी बल जिस दिशाओं में लग रहे हैं, जिन डायरेक्शन में जितने मैग्नीट्यूड के फोर्स लग रहे हैं, उनको सबको रिप्रेजेंट कर दो, वो आपका क्या कहलाएगा बेटा, क्या कहलाएगा, free body diagram. Free body diagram से इक्वेशन कैसे बनती है ये भी आपको आना चाहिए, है ना। तो समझ रहे होंगे धीरे धीरे। इंजीनियर साहब काफी दिन में दर्शन दिए हैं, बिल्कुल दे दिए ना तेरे को दर्शन गोठवाल, पढ़ ले अब बेटा, है ना, करेंगे अपन चर्चा करेंगे लास्ट में, अभी टॉपिक पे देखते रहो। तो इस तरीके से हमने दो इक्वेशन बना ली। अब देखो दो इक्वेशन में या तो आपसे पूछता है वो ए या पूछता है वो टी, है ना। अब दो इक्वेशन है, दो इक्वेशन से दो वेरिएबल अपन निकाल सकते हैं। कैसे, देखो भाई, पहली इक्वेशन क्या बनी थी, M one G minus T बराबर एम वन ए, ये पहली इक्वेशन थी। देखो देखो यही तो बनाई अपन ने, यहां पर देखो M one G minus T बराबर एम वन ए, ये बनी। तो पहली इक्वेशन ये थी, दूसरी इक्वेशन अपन ने ये बना ली। अब दोनों इक्वेशनों को क्या कर देते हैं मेरे लाल पीले हरे नीलो, दोनों इक्वेशन को ऐड कर देते हैं। इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे।
ऐड करेंगे तो जरा एलएचएस में देखना क्या आएगा, T minus M two G plus M one G minus T बराबर M two A plus M one A. यही आएगा कि भाई दोनों तरफ ऐड कर दो, L H S R H S दोनों ऐड हो जाएंगे। तो यहां पर देखो टी से टी कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या बचेगा, M one G minus M two G बराबर M one A plus M two A, ठीक है। तो यहां से जी कॉमन निकाल लोगे, M one minus M two, ठीक है, और यहां पर ए कॉमन निकाल लोगे तो M one plus M two आ जाएगा। इसके बाद में देखिए बेटा यहां पर ए यदि आपको निकालना है तो ए बराबर आ गया G M one minus M two upon M one plus M two. अब कई बच्चे क्या करते हैं, देखो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपसे ए पूछा जाएगा और ए के लिए आपको एम वन एम टू की वैल्यू गिवन होगी। आप चाहो तो अभी जो है बुक खोल करके देख लो, आपको ये मिल जाएंगे, क्वेश्चन मिल जाएगा। क्वेश्चन कैसे मिलेगा वो भी बता देता हूं। क्वेश्चन ऐसे मिलेगा आपको कि यहाँ जो एम वन एम टू लिखे है ना मैंने, यहां पर वो इनके मान लिख देगा। यहां पर दस किलोग्राम है, टेन के जी है, यहां पर फाइव के जी है, इस तरीके से लिख देगा, इधर टेन के जी इधर फाइव के जी, और फिर एसिलेशन पूछ लेगा। तो एम वन एम टू की वैल्यू आपको गिवन होगी। अब स्टूडेंट क्या करता है और कई टीचर करवाते भी है, क्या कहते हैं कि बेटा ऐसा पैटर्न आए ना, है ना, वो क्या कहते हैं, देखो तो सही, सुनो तो सही मेरी बात। वो ये कहते हैं कि अगर ऐसा पैटर्न आए, ऐसा पुली वाला कि दो मास कनेक्टेड हो स्ट्रिंग से, तो भाई साहब उसकी ये ट्रिक, इसको याद कर लेना। बच्चा इसको फॉर्मूला समझ के, ट्रिक समझ के याद करता रहता है। महारथियों मान लो ये वाला है जब तो ये लगा दोगे, लेकिन अगर दूसरा कोई और आ गया तो क्या करोगे, तो क्या करोगे? समझ में आ गई बात? ये लो क्लास चालू नहीं की उससे पहले तो ये सर कोर्स कब तक खत्म कर दोगे? <laughs> भाई पढ़ाने तो दोरे मेरे लाल पीले हरे नीलो, हाँ क्या कोर्स वोर्स की टेंशन लेते हो, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है अपने लिए, ठीक है, जब चाहेंगे जब कर देंगे, है ना। ये कोर्स कार्स की टेंशन मत लो, तुम जो पढ़ा रहा हूं उस पर ध्यान दो, है ना, ठीक है। चलो हाँ जी बेटा सुन रहे हो तो सुन रहे हो तो देखो भाई, तो ये याद नहीं करने आपको, ये एक पैटर्न है। अभी आज की क्लास में मैं न जाने क्या क्या जोड़ जाड़ के तोड़ ताड़ के पता नहीं क्या क्या बना बना के देखो क्वेश्चन कराऊंगा तुम्हें, तो ध्यान से देखना। तो ये फॉर्मूले याद नहीं करना, आपको एफबीडी बनाना आना चाहिए, आपको इक्वेशन बनाना आना चाहिए, और फिर इक्वेशन सॉल्व करके तो वेरिएबल निकाल सकते हो। क्लियर है? अब एसिलरेशन तो देखो ये आ गया आपके पास, है ना, इसमें करना क्या है, इसमें करना क्या है, इसमें करना यह है एम वन एम टू की वैल्यू रखना और ए की वैल्यू आपके पास आ जाएगी। कई बार वो ए के अलावा टी भी पूछ लेता है, क्या पूछ लेता है बेटा, टी। तो डरने की जरूरत नहीं है, मैं सॉल्व नहीं कर रहा, मैं कोई फॉर्मूला पढ़ाने नहीं आया तुम्हें यहां पर, ठीक है।
टी अगर निकालना हो तो क्या करना, किसी भी इक्वेशन में, इन दोनों इसमें से किसी भी एक इक्वेशन में एक ही वैल्यू पुट कर देना, टी की आ जाएगी, क्योंकि एम वन एम टू तो दे रखे हैं। समझ में आ गई बात? इस तरीके से निकाल लेते हैं, ठीक है। यस सर, सर वो तो no tension of course short में ही खत्म हो जाए। बिल्कुल बिल्कुल, हाँ एक शॉर्ट में कर देंगे। इधर देखो तुम तो, ठीक है। ये बेटा ये दुनिया पढ़ाती है, ये आपके बुकों में भी मिलेगा, लेकिन अब मैं आपको जो मेथड बताने जा रहा हूं उसको ध्यान से देखिएगा, और कोई ट्रिक नहीं है, कोई ट्रिक नहीं है। एक फॉर्मूला है एफ बराबर एम ए, उससे इसका आंसर निकाल दूंगा मैं, ठीक है ना। और ये देखो बेटा, कई लोग है ना ये ट्रिकों के चक्कर में और फंसते हैं, है ना, ये ट्रिकों के चक्कर में कि ये ट्रिक याद करेंगे वो करेंगे, बुक भी लेकर के आते हैं, आजकल मार्केट में भी कई सारी बुक है, उनमें ट्रिक्स लिखी होती है। अरे ट्रिक्स पे मत जाना, ट्रिक वो होती है जो एक जगह पढ़े और दस जगह लगा सके। ट्रिक वो नहीं होती कि एक क्वेश्चन की ट्रिक ये, दूसरे की ये, तीसरे की ये, तो कितनी ट्रिक्स याद करोगे मारती हो, तो शॉर्ट में मत जाना। अब मैं आपको सिखाने जा रहा हूं, उस चीज को सीखेगा। ये तो बेसिक मेथड है, ये आपने इलेवंथ क्लास में खुद ने भी पढ़ा है, ठीक है, और बुकों में भी मिलता है। अब जो मैं सिखाने जा रहा हूं इसको ध्यान से सीखेगा, क्योंकि वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिससे दो सेकंड में इन जैसे क्वेश्चनों का आंसर आ जाता है। तो ये तो समझ में आ गया ना भाई, एक बार जल्दी से कमेंट करके बता दो, ये जो झमेला मैंने किया है ये समझ में आया नहीं आया, एक बार जल्दी से कमेंट कर दो, फिर मैं आपको आगे की तरफ लेके चलता हूं। एक मेरा ही इजाद किया हुआ एक मेथड है, उस मेथड से इन क्वेश्चनों को करवाना चालू करता हूं। बताओ भाई, बताओ जल्दी से, ये समझ में आया कि नहीं आया? और ये देखो, ये मेरे को ना ये नंबर थोड़े से अच्छे नहीं लगते हैं ना, तुम्हें पता है जब तक पचास नहीं पड़ते ना हाफ सेंचुरी, विराट कोहली आते ही उसको सेंचुरी मतलब हाफ सेंचुरी तो चाहिए ही चाहिए ना हर मैच में, ऐसे मेरे को भी हाफ सेंचुरी तो चाहिए भाई, है ना। ये नंबर थोड़े से अच्छे नहीं लगते हैं, बुझे बुझे से दिख रहे थे तुम कुछ दिनों से, अब आ गया तुम्हारे सामने, तो अब जम के मेहनत करनी है, ठीक है, बिल्कुल। चलिए साहब क्लियर, चलो अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिएगा आप, क्वेश्चन वही है और तरीका मैं बता रहा हूं, और आगे ना जाने कितने क्वेश्चन इसी चीज से करवाऊंगा मैं, और इसके बाद कई दुनिया कॉपी करके इस चीज को पढ़ाएगी भी, क्योंकि यूट्यूब पर मैं पहली बार पढ़ा रहा हूं इस चीज को। ये जो मेथड मैं पढ़ाने जा रहा हूं बेटा, ये यूट्यूब पर मैं पहली बार पढ़ा रहा हूं, और मैं डेफिनेटली कह रहा हूं कि कई जो कुकुर मुत्ते हैं, नहीं बोलना चाहिए नालायक धतूरों को, वैसे तो क्यों बहुत कुछ देखा था मैंने पंद्रह बीस दिनों में, है ना, तो कॉपी कर करके पढ़ाएंगे इस मेथड को, है ना, वो भी सीख ले अगर क्लास में है तो उनको भी देख लेना चाहिए कि देखो मेथड क्या होता है। तो देखो बेटा ध्यान से, अपना क्वेश्चन ये था कि ये पुली थी और इधर ये एम वन मास वाली बॉडी, इधर एम टू मास वाली बॉडी, और यहाँ पर ये रस्सी में तनाव और ये इसका वेट फोर्स M1G नीचे की तरफ और ये वेट फोर्स M2G नीचे की तरफ, और ए त्वरण से ये नीचे जा रही है और ए त्वरण से ये ऊपर जाएगा। यही तो था अपना क्वेश्चन। और हमें निकालना क्या है, हमें इसको निकालना है ए को। किसको निकालना है, ए को निकालना है। ठीक है, क्वेश्चन यही है। पहले मैंने बेसिक मेथड कराया जिसमें आपको क्या बताया कि एफबीडी बनाओ, इक्वेशन बनाओ, इक्वेशन सॉल्व करो, फिर मान निकालो। ठीक है, ठीक है। अब ऐसा नहीं करेंगे। अब इधर देखिएगा, आपको क्या करना है, जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आए तो उस क्वेश्चन में क्या करना बेटा, जितने बल लग रहे हैं ना वो सारे बल दिखा देना, जैसे मैंने दिखा दिए कि भैया M one G, M two G, T यही लगेंगे। नॉर्मल रिएक्शन अविलंब प्रतिक्रिया लगेगी नहीं क्योंकि तल पर नहीं है। ठीक है, अब क्या करना देखिएगा भाई, बल का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स का, F बराबर एम ए, यही तो होता है। अगर किसी वस्तु पर एक बल कार्यरत है, है ना, किसी बॉडी पर केवल एक ही बल है, एक ही फोर्स है, तो भाई साहब आप एसिलरेशन का फॉर्मूला बनाते हो total force divided by total mass, कुल बल बटे कुल द्रव्यमान, यही तो बनाते हो भाई। ठीक है, अगर किसी बॉडी पर एक ही फोर्स लग रहा होता है <laughs> नहीं मैं स्टूडेंट को ऐसी बातें नहीं बोलता सर, मुझे मत कहो ऐसा, मैं भी आपकी कॉपी पेस्ट करके ऐसे ही पढ़ाता हूं ट्यूशन में। कोई बात नहीं बेटा, तू तो मेरा नालायक प्यारा सा धतूरा है, ठीक है, तू अगर इस चीज को कॉपी करके पढ़ाता है तो अच्छी बात है, है ना, ज्ञान को बांटो जितना बांट सकते हो। चलिए, अगर किसी बॉडी पर एक ही बल लग रहा है तब एसिलेशन हम ऐसे निकालते हैं, त्वरण, कोई बहुत बड़ी बात नहीं बता रहा। और यदि दो या दो से ज्यादा बल लग रहे होते हैं, if two और many forces are applied on a body, then acceleration will be calculated by the trick resultant force divided by total mass, है ना। यदि किसी वस्तु पर दो या दो से अधिक बल लग रहे होते हैं तो उस टाइम पर अपन किससे निकालते हैं बेटा, एसिलेशन किससे निकालते हैं, परिणामी बल बटे कुल द्रव्यमान से निकालते हैं। यही तो करते हो। अब कह रहे होंगे गुरुजी हमको तो ये भी नहीं आता। अरे धतूरो ऐसे ही करते हो, देखो रे देखो ऐसे ही करते हो। मैंने कहा दो किलोग्राम की बॉडी है, इस पर बेटा पंद्रह न्यूटन इधर लग रहा है, दस न्यूटन इधर लग रहा है। मैंने कहा ये ए त्वरण से आगे जा रही है पंद्रह न्यूटन की तरफ। आपसे पूछा बता बेटा ए कितना होगा, बता बेटा ए कितना होगा, जल्दी से बताना ए कितना होगा इसमें। सभी स्टूडेंट आंसर करेंगे एक बार जल्दी से, जल्दी से आंसर करेंगे। इसमें एसिलेशन कितना होगा, अगर दो किलोग्राम की बॉडी पर पंद्रह न्यूटन इधर लग रहे हैं, दस न्यूटन इधर लग रहा है, तो आपको पता है जाएगी किधर, पंद्रह न्यूटन वाले की तरफ जाएगी। तो मैं पूछ रहा हूं कितने त्वरण से जाएगी, जरा निकाल के बता दो इसमें। अभी बता दूँगा ये फॉर्मूला कैसे लिखा है मैंने।
ठीक है, बताओ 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 भाई फटाफट से, अरे बोलो। हाँ जी, कैसे निकालते हो आप? आप ऐसे निकालते हो, मैं बताता हूं। देखो आप निकालोगे रिजल्टेंट फोर्स कितना आएगा, एफ आर, रिजल्टेंट फोर्स कितना आएगा, पंद्रह माइनस दस यानी कि पांच, यानी कितने न्यूटन से जाएगी ये आगे की तरफ, पांच न्यूटन से। ठीक है, तो फिर आप लगाते हो एफ बराबर एम ए और ए बराबर एफ बाई एम, यानी कि कितना बेटा, कितना बेटा, यहां से पांच बटा दो यानी कि two point five, two point five, ऐसे ही तो निकालते हो। तो आपने ये जो ऊपर लिखा है पांच, that is resultant force, ये क्या है, परिणामी बल ही तो है। तो किसी बॉडी पर यदि दो या दो से अधिक बल लग रहे हो, if two और many forces are applied on a body then motion of body is depend on resultant force, यानी कि परिणामी बल पर निर्भर करती है उस वस्तु की गति। तो आपको क्या निकालना होता है, रिजल्टेंट फोर्स, यही निकालोगे ना, बिल्कुल 2.5, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सब। सर ये क्लास कब से चल रही है? ये क्लास शायद 30 मिनट हो गए होंगे चलते हुए, ठीक है, चलेगी अभी तो लंबी चलेगी क्लास, बने रहो आज, ठीक है, क्योंकि आज बहुत सारे पैटर्न पढ़ाऊंगा ऐसे ही क्वेश्चनों के। तो मैंने कोई बहुत बड़ी ट्रिक नहीं बताई है आपको, ये आप जानते हो, और इसी चीज से मैं इस क्वेश्चन का आंसर निकालूंगा। देखो कैसे, देखो इधर, देखो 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 देखो, अजी देखो, हाँ जी कैसे। सबसे पहले तो बेटा आप ऐसे जब इसको लगा रहे हो तो ये टेंशन टी को नेग्लिजिबल कर देना, नेग्लिजिबल मतलब हटा देना इसको, टेंशन टी को क्या कर देना, हटा देना। कई बच्चे कहेंगे सर घर की खेती है, क्यों हटाएं, कारण बताओ गुरुजी क्यों हटाए, ठीक है, कारण बताओ गुरुजी कि हम इसको क्यों हटाएं। तो महारथियों इसलिए हटा देना कि इस टेंशन टी का जो है कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, किस पर, मोशन पर, गति में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। क्यों भाई, कैसे? मैं खड़ा हूं, एक लाली इधर से 15 न्यूटन से खींच रही है और दूसरी लाली भी इधर 15 न्यूटन से खींच रही है, मेरे ऊपर कोई प्रभाव पड़ेगा क्या? पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा। क्यों पड़ेगा भाई? दोनों तरफ बराबर के बल लग रहे हैं और दिशा दोनों की अपोजिट है, एक कह रही है इधर आ जा, एक कह रही है इधर आ जा, भैया दोनों बराबर बल लगा रही, क्यों जाऊंगा मैं इधर उधर, मैं तो स्टेशनरी रहूंगा, स्थिर अवस्था में रहूंगा। ठीक है, समझ में आ गई बात? बिल्कुल। गुड्डी चौ-, Guddu Chaudhary, hello hello hello, चलो चलिए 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 चलिए। अरे आपस की चूच को लड़ाना बंद करो तुम्हारी, है ना। ये Physics है और Physics में पढ़ाना चालू किया है मैंने, सीधा ही चैप्टर कौन सा, Newton's law of motion, NLM, है मैकेनिक्स का सबसे टफ चैप्टर, और जिससे एम्स में और नीट में भरमार क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बच्चा कंफ्यूज होता रहता है, इसलिए इधर देखते रहो।
ठीक है, चलिए तो भाई साहब कोई प्रभाव पड़ेगा अगर किसी बॉडी पर इक्वल मैग्नीट्यूड के फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लग रहे होते हैं तो मोशन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। तो इसलिए बेटा टेंशन टी देखो, जितनी नीचे लग रही है उतनी ही ऊपर लग रही है, जभी तो दोनों तरफ दिशा बनाते हैं इसकी ऐसे कि भैया जितनी ये नीचे लग रही है इतनी ही ऊपर लग रही है, टी टी ही तो लग रही है, तो इसलिए इनको हटा देना है। जब इस ट्रिक को लगा रहे हो तो इस टेंशन टी को रिमूव करो, इसको हटा दो, ठीक है। चलो साहब हटा दिया। अब कौन से बल बचे? अब बल बचा आपका एक तो एम वन जी, दूसरा बचा कौन सा बेटा एम टू जी, कौन सा बचा एम टू जी। बात समझ में आ गई, ये दो ही बचे, और कोई बल बचा है क्या? अब जरा इसको देखो, ये जा किधर रहा है नीचे की ओर, ये किधर जा रहा है ऊपर की ओर, तो रिजल्टेंट फोर्स निकाल लू क्या? अरे निकाल लू क्या? तो रिजल्टेंट फोर्स परिणामी बल कैसे निकालेंगे? रिजल्टेंट फोर्स निकालोगे साहब, जा किधर रहा है एम वन जी की तरफ, ज्यादा कौन सा एम वन जी, किससे ज्यादा बेटा एम टू जी से, किससे ज्यादा बेटा एम टू जी से, तो रिजल्टेंट फोर्स कितना आ गया M one G minus M two G. अरे आया क्या नहीं आया? कैसे निकाला बेटा? वही पंद्रह न्यूटन इधर दस न्यूटन इधर, जा किधर रहा है पंद्रह न्यूटन की तरफ, कैसे निकाला पंद्रह माइनस दस बराबर पांच, ऐसे निकाला ना रिजल्टेंट। यहां भी ऐसे निकालोगे, जा किधर रहा है नीचे की तरफ, कौन सा ज्यादा एम वन जी ज्यादा, किससे ज्यादा एम टू जी से ज्यादा, तो रिजल्टेंट फोर्स परिणाम बल कितना आ गया M one G minus M two G. और इसके बाद, इसके बाद कुछ नहीं करना, इसके बाद देखना क्या करोगे कि सीधा लिखोगे ए का फॉर्मूला क्या बताया मैंने, resultant force divided by total mass, divided by total mass. तो रिजल्टेंट फोर्स कितना M one G minus M two G upon total mass कितना M one plus M two, यानी ए बराबर कितना आ गया G M one minus M two divided by M one plus M two आ गया। अरे मेरे लाल पीले हरे नीलो देखना, ना कोई एफ बी डी बनाई, ना कोई इक्वेशन बनाई, ना एफ बी डी बनाई, ना इक्वेशन बनाई, सीधा त्वरण निकाल दिया, सीधा निकाल दिया। और देखो जरा सेम ही आया है, कोई सोच रहा हो सर अलग आ गया हो, देखो G M one minus M two upon M one plus M two, और यहां देखो G M one minus M two upon M one plus M two. इसको करने जाओगे डेढ़ पेज भर दोगे, इसको करने जाओगे दो लाइन में आंसर आ जाएगा। अरे समझ में आ रहा है क्या भाई? देखो मेरी बात सुनो, आपस की चर्चाएं मत करो। लालियो रे लालियो सुन लो री, तुम्हारी चोंच ज्यादा चल रही है, है ना? सर मेरे को भूल गए क्या? अरे मैं किसी को नहीं भूला, पर तुम ये टॉपिक जो चल रहा है ना इसको फोकस होकर के पढ़ो रे, हाँ ठीक है ना, ये जो पढ़ रहे हो ना इसको फोकस होकर के पढ़ो भाई, ये क्या है। Good morning sir, good morning, good morning, good morning, है ना। ये चोंच मत लड़ाओ रे यार, हाँ?
ला, एक लाली दूसरी लाली से पूछ रही है कि लाली तू कहाँ से है, तू काई कर रही है लाली? तो लाली कुछ ना कर रही, लाली इधर पढ़ने पे ध्यान दे रही है, तू भी पढ़ने पे ध्यान दे बेटा, ठीक है, ठीक है, मजे से पढ़ो। तुम्हें ये तो मजा आया कि नहीं आया कि भाई साहब जो हम, जो हम इतना बड़ा जो पैटर्न पढ़ रहे थे डेढ़ डेढ़ पेज का बना करके, उसको एक ही ट्रिक से हो गया, हो गया। समझ में आया कि नहीं आया? एक बार जल्दी से बताना, थोड़ा सा दोबारा बता देता हूं क्या करना है, क्या करना है। जितने बल लगा रहे हो उस डायग्राम में लगा लेना, टेंशन टी कहीं भी लग रही हो उसको हटा देना, ठीक है। हटाने के बाद जो बल बचे उनमें रिजल्टेंट फोर्स परिणामी बल निकाल लेना। कैसे निकालोगे? इसमें जैसे एम वन जी नीचे की तरफ लग रहा था, एम टू जी भी नीचे लग रहा है। कई मारती है गलती और करते बताऊं क्या, दोनों समान दिशा में जोड़ देंगे, दोनों समान दिशा में जोड़ देंगे, ऐड कर देंगे। कई ये और करते हैं, है ना सर। गुरुजी हमारे मार साहब ने बताया था कि अगर दो बल समान दिशा में होते हैं तो उनको हम जोड़ देते हैं। अरे बढ़िया बात बताई तुम्हारे मार साहब ने, लेकिन महारथी मेरी बात सुन, इसको सोच तो सही। हाँ ये दोनों समान दिशा में नहीं है, ये डायग्राम में दिख रहे हैं, है नहीं ये एक्चुअल में, है ना। हाँ समझ में आ गई बात। कई लोगों के सपने में दीपिका पादुकोण आती है लेकिन वो होती नहीं है, वही बड़ी बात है। एम वन जी और एम टू जी दोनों समान डायरेक्शन में नहीं है। एम वन जी वाला नीचे की तरफ लगेगा, ये नीचे की तरफ लगेगा, ये इसको नीचे ले जा रहा है, और एम टू जी वाला इसको रोकेगा, एम टू जी वाला इसको रोकेगा, रोकेगा भाई इसको, ठीक है, ठीक है, एम टू जी इसको रोकेगा। यही तो होगा, इमेजिन करो, physics विदाउट इमेजिनेशन होती नहीं है। ये इसको नीचे ले जा रहा है, एम टू जी वाला नीचे जाने, ऊपर जाने से रोकेगा इसको, तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में महाराज, इसलिए सब्ट्रैक्ट कर देना है। समझ में आ गई ना बात? हाँ समझ में आया भाई? हाँ जी, हाँ जी, चलिए चलिए। पर ये तुम जो मेरा स्वागत कर रहे हो ना, इतने दिन से तो कह रहे थे गुरुजी आ नहीं रहे, गुरुजी आ नहीं रहे, आगे तो ये नंबर दिखा रहे हो मेरे चेहरे पे। हाँ कोई देख रहा होगा तो क्या कहेगा, ब्रह्मा जी बन रहे हैं क्या ये, ठीक है। यस सर, अब आके समझ में आया है। ओके ओके ओके, क्लियर है भाई? तो देख लो, कोई अलग से ट्रिक नहीं बताई है, जो जानते हो ये फॉर्मूले तुम भी जानते हो, एफ बराबर माँ एम ए सब लोग जानते हो, उसी से सॉल्व कर दिया। और तुम्हारी बुक खोल के देख लेना, प्रीवियस ईयर के पेपर उठा के देख लेना, क्वेश्चन मिलेगा। अब ऐसा तो है नहीं एक ही क्वेश्चन पे क्लास खत्म करूंगा, नहीं करूंगा। अब इसी चीज को कई क्वेश्चनों पे लगाऊंगा मैं, देखो कैसे कैसे। बिल्कुल, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलिए। तो अब देखिए साहब, अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं और अगले क्वेश्चन में मैं बात कर रहा हूं, क्या बात कर रहा हूं, ये लो आज आनंद लो तुम, है ना। ये बेटा एक मेज है, टेबल है, टेबल। ध्यान से सुनना बेटा, चैट बॉक्स को तो बंद कर दो सारे के सारे, है ना, क्योंकि चैट करते रहोगे तो समझ में नहीं आएगा। और मेज के किनारे पर लगी हुई है एक घिरनी, पुली, है ना, और दो मास है, ये M1 और एक रस्सी से कनेक्ट होकर के ये दूसरा मास M2, ठीक है साहब। ये एक टेबल है, मेज है बेटा, और ये मेज की जो सरफेस है, ये सब क्वेश्चन आए हुए हैं, आप देख लेना एक बार। ये स्मूथ सरफेस है, रफ सरफेस नहीं है, चिकनी सतह है, फ्रिक्शन फोर्स नहीं लगेगा, घर्षण बल नहीं लगेगा। तो M1 और M2 दो मास है, मेज के किनारे पर, टेबल के किनारे पर एक घिरनी लगी हुई है, एक पुली लगी हुई है, उस पुली से जो रस्सी जा रही है उससे दोनों मास कनेक्टेड है। मेज कैसी है अपनी, टेबल कैसी है, स्मूथ है, चिकनी है। और अब मैंने कंडीशन कह दी M2 is greater than M1। और ऐसे क्वेश्चन में क्या करता है, M1 M2 की वैल्यू देगा, वही जैसे ये 10 किलोग्राम दे दिया, ये 5 किलोग्राम दे दिया, और फिर आपसे पूछेगा त्वरण का मान कितना होगा, एसिलरेशन क्या होगा। क्या पूछेगा आपसे, एसिलरेशन क्या होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया कि एक पुली से दो मास कनेक्टेड है विद दी स्ट्रिंग, ठीक है, और M2 ग्रेटर देन है M1, और A का मान आपसे पूछता है, ठीक है। अब देखो जो बेसिक मेथड है उससे मैं आपको नहीं बता रहा, उससे आप घर पे खुद करके देखिएगा, है ना। बेसिक मेथड, बेसिक मेथड का मतलब वही एफबीडी बनाना, वो इक्वेशन बनाना, ठीक है, वो आप करके देखिएगा। मैं सीधा जो एसिलेशन की ट्रिक सिखाई है तुम्हें उससे निकालूंगा इसको। तो देखिए सब, देखिए देखिए देखिए, ठीक है, देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, बल दिखाओ इस पर। क्या दिखाऊं मैं, बल दिखा देता हूं। हाँ जी, तो इस पर देखो एम वन जी नीचे लगेगा क्या, बिल्कुल साफ लगेगा, है ना, ये तो आंख का अंधा भी लगाएगा, बाहर बल तो हमेशा लगाना ही लगाना है। एम टू जी नीचे लगेगा, बिल्कुल लगेगा साहब, ये एम टू जी नीचे लग गया, ठीक है। इसके बाद और क्या होगा साहब, ये रस्सी है, ये टेंशन टी ये टेंशन टी, ठीक है। कई बच्चे एक गलती और करते हैं, इधर टी वन लिख देंगे, इधर टी टू लिख देंगे, दोनों तरफ टेंशन अलग अलग कर देते हैं। तो मारती ऐसा नहीं करना। जब रस्सी समान हो, एक ही रस्सी से दो मास कनेक्टेड हो, सेम स्ट्रिंग हो, तो उस स्थिति पर टेंशन जो है समान होती है। रस्सी अलग होने पर, स्ट्रिंग अलग होने पर तनाव का मान अलग होता है, ठीक है। क्या हो गया, चलिए तो यहाँ पर ध्यान रखना, रस्सी जब समान हो, स्ट्रिंग जब सेम हो, तो दोनों तरफ टेंशन बराबर की होगी। अब देखिए साहब, एम टू जी नीचे लगेगा, एम वन जी नीचे इधर लगेगा, है ना। अब ये सोचो इसको, ये क्या होगा भाई, ये वाला ज्यादा है तो ये नीचे जाएगा, ये नीचे जाएगा, है ना, ये नीचे जाएगा, जाएगा तो ये किधर आएगा बेटा, आगे, किधर आएगा, आगे, ये इधर आएगा। बात समझ में आ गई? जब M2 का मान M1 से ज्यादा है तो M2 वाला नीचे जाएगा, M1 वाला आगे जाएगा। अब ये मत कहता ना गुरुजी ये नीचे आए, ये नीचे जा रहा था ये ऊपर जाएगा, अरे ऊपर नहीं जाएगा, ये टेबल है, टेबल, टेबल पे रखा है, मेज पे, ठीक है, टेबल पे रखा है ये, तो ये जब नीचे जाएगा तो ये आगे सरकेगा ना, इसको आगे की तरफ खींचेगा तो ये आगे जाएगा, है ना। कहीं कह दो पिछले वाले में तो गुरुजी आपने कहा एक नीचे जाता दूसरा ऊपर जाता है, तो नीचे ऊपर नहीं करना महाराज, है ना, पैटर्न अलग अलग है, ठीक है। अब देखो इस पर कैसे लगाता हूँ मैं, जो कंसेप्ट आपको बताया था अभी, देखो बल कौन सा लगेंगे, और एक बल और लगेगा इसमें, वेट फोर्स तो आपने लगाई दिया, टेंशन टी लगा दिया, इस पे तो कोई बल नहीं लगेगा, लेकिन इस पर नॉर्मल रिएक्शन लगेगी, इस पर नॉर्मल रिएक्शन लगेगी, जिसको आर से डिनोट कर लो या एन से डिनोट कर लो, इस पर। क्यों बेटा, तल पे रखा हुआ है, ये तो हवा में लटका हुआ है, हवा में लटके हुए पर कोई नॉर्मल रिएक्शन नहीं होती, अवलंब प्रतिक्रिया नहीं होती, तल पर रखे हुए पर होती है। अभी कहा था अविलंब प्रतिक्रिया कहाँ से लगती है, तल से लगती है, प्लेन से लगती है, और किधर लगती है, परपेंडिकुलर टू दी प्लेन लगती है, तल के लंबवत लगती है। बात समझ में आ गई, क्लियर है? तो यहाँ पर इसमें एक बल और लग जाएगा, नॉर्मल रिएक्शन आर, लेकिन इस आर का कोई रोल नहीं होने वाला है। जरा ध्यान से सुनिएगा। अब मैं ट्रिक कौन सी लगाऊँगा, ए बराबर रिजल्टेंट फोर्स, यानी कि परिणामी बल डिवाइडेड बाय टोटल मास।
परिणामी बल बटे कुल द्रव्यमान, वही लगाऊँगा मैं। अब परिणामी बल देखो जरा कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे, जरा देखो बेटा, सोचना इसको। ये बल नीचे लग रहा है एम टू जी, ये इसको नीचे लेके जाएगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में लेके जाएगा, ये डाउनवर्ड जाएगा, ये आगे की तरफ जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा? जाएगा साहब, जाएगा, ठीक है। और ये आर और एम वन जी का कोई रोल नहीं होने वाला, यहाँ पर आर बराबर एम वन जी हो जाएगा। क्यों भाई? इस बात को ध्यान से समझिएगा, बाद में कंफ्यूज हो गए आप, रिजल्टेंट फोर्स निकालने में कंफ्यूज हो गए, इसलिए ध्यान से समझ लेना बेटा। इसकी तो कोई दिक्कत नहीं है। इधर वाले की सुनो, इधर वाले की बात यह है कि एम वन जी नीचे लग रहा है, नॉर्मल रिएक्शन ऊपर लग रही है, और आर किसके बराबर होगा? एम वन जी के बराबर होगा, एम वन जी के बराबर होगा ये। समझ में आ रही है बात? तो इस बॉडी की मोशन पर इन दोनों का कोई इफेक्ट आएगा कि नहीं आएगा? भाई ऐसे समझो, मेरे ऊपर नॉर्मल रिएक्शन लग रही है, नीचे बाहर बल लग रहा है, वेट फोर्स और नॉर्मल रिएक्शन दोनों बराबर है, और कोई मुझे इधर से पकड़ के खींच रहा है, तो मेरे ऊपर जो आर और एम जी लग रहा है, इसका कोई इफेक्ट आएगा क्या मेरी गति पे इधर जाने में? नहीं आएगा। ये दोनों एक दूसरे को क्या कर देंगे? संतुलित कर देंगे। आर और एम वन जी एक दूसरे को क्या कर देंगे? संतुलित कर देंगे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्लियर, ओके। चलिए साहब, तो यहाँ पर ये दोनों बराबर के हो गए। अब बल कौन सा बचा? केवल एक ही बल बचा अपने पास, ये यही तो बचा। टेंशन टी तो नेग्लिजिबल कर देनी है, ये तो नेग्लिजिबल कर देनी है। अभी तो कहा था मैंने, जब जो ट्रिक मैंने बताई है ये वाली, इससे यदि आप निकाल रहे हो तो टेंशन टी तो हटा दो। फिर बल कौन से बचे? एम टू जी बचा, एम वन जी बचा, आर बचा। आर और एम वन जी दोनों एक दूसरे को संतुलित कर देंगे, एक दूसरे को इक्विलिब्रियम कंडीशन में ले आएँगे। तो इन दोनों को क्या कर देना है बेटा, इनको भी हटा देना है, इनका भी मोशन पे कोई इफेक्ट नहीं है। तो बल कौन सा बचा? केवल एक बचा एम टू जी। तो ए बराबर क्या आएगा? M two G divided by total mass, तो आंख का अंधा भी लिख देगा M one plus M two. ये लो साहब, ये लो साहब। तो इसके ए कैसे निकालोगे? M two G upon M one plus M two. Book खोल के देख लो, क्वेश्चन आया हुआ होगा। सीधी सी बात है, एम वन और एम टू की वैल्यू आपको गिवन होगी, एम वन एम टू आपको गिवन होगा, ए पूछा गया होगा। ये फॉर्मूला आ गया आपका, कैसे बनाया वो भी आ गया आपका, समझ में आया नहीं आया सभी लोग बताएँगे, जब तक मैं थोड़ा सा जल ग्रहण कर लेता हूं, ठीक है। ये क्लास सीईटी के लिए है क्या? नहीं बेटा, ये सीईटी की क्लास नहीं है, सीईटी में इतना लेवल नहीं आता।
भाई ये समझ में आया कि नहीं आया? अभी और भी क्वेश्चन मैं इसी पे बताने वाला हूं, इसी ट्रिक से। समझ में आ रही है ना? तो पहले ये बताओ ये समझ में आया कि नहीं आया? जमेला ये कैसे निकालना है? यस सर आ गया, झूठ तो नहीं बोल रहे ना कहीं? यस सर, ऐसा क्वेश्चन बिहार बीएससी नर्सिंग में पूछता है। अरे सब नर्सिंगों के और सब नीट के एम्स के सबके परकच्चे उड़ा देंगे अपन, अभी तो शुरुआत हुई है। थ्योरी नहीं पढ़ाने गया मैं, सीधे क्वेश्चनों का डिस्कशन कर रहा हूं कंसेप्ट लगा करके बस। Clear sir, clear sir. Sir R बराबर एम वन जी कैसे हुआ ये नहीं आया। मनु बेटा एक बात बता, मेरी बात सुन बेटा, एक बात सुन तू, तेरे को कोई नीचे जितने बल से खींच रहा है, है ना, मतलब ऐसे सुन कि ऊपर से तो घर वाले खींच रहे हैं तुझे, है ना, और नीचे से तेरे दोस्त खींच रहे हैं तुझे, है ना, वो तेरे को कहीं और ले जाना चाहते हैं, घर वाले कह रहे हैं कि नहीं लाली बिगड़े नहीं हमारी तो ऐसे ही रहे, तो ऊपर से घर वालों ने भी फोर्स लगा रखा है और आप स्थिर अवस्था में हो ना, आप नीचे जा रहे ना आप ऊपर जा रहे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जितना तेरे दोस्त तुझे नीचे खींच रहे ना बेटा, उतना ही बल घर वालों ने लगा रखा है ऊपर से, जाके दिखा कैसे जाएगी, इसलिए आर बराबर एम वन जी हो गया। अब आ गई क्या बात समझ में? हाँ आ गई क्या? बिल्कुल बीएससी नर्सिंग में के लिए ही है, एम्स के लिए है ये क्लास, ठीक है। चलिए, और इलेवेंथ का टॉपिक है, जिन भी एग्जामों में आता है उसके लिए देख सकते हो, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आ गया मनु समझ में? ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पर बढ़े, ऐसा ही और क्वेश्चन निकाले। चलो साहब, चलो अगला देखो। अब तक तो हमने मेज पे एक घिरनी लगाई, अब मैं बेटा दो लगाऊंगा। कितनी लगाऊंगा? दो। ये वही मेज है, टेबल है, टेबल, और टेबल पर बेटा ये लगा दी दो पुली, ये लगा दी दो पुली, ठीक है, और ये पुली से रस्सी जुड़ी हुई है और इससे तीन द्रव्यमान कनेक्टेड है। क्वेश्चन देखो, एक और मजेदार अच्छी चीज लो, बिल्कुल कांस्टेंट हो जाएगा।
हम्म बिल्कुल मजा आ गया तुमको, यही रस तो चाहिए, इन रसों से तो पढ़ना चाहते हो तो कोई बात नहीं, इसी रस से पढ़ाऊँगा, है ना। हाँ चलिए देखिए, तो यहाँ पर ये मेज है बेटा, टेबल है। कैसी टेबल है ये? स्मूथ, स्मूथ टेबल है, है ना। स्मूथ टेबल पर किनारों पर, कॉर्नर पर दो पुली लगी हुई है, दो घिरनी लगी हुई है। घिरनी से रस्सी कनेक्टेड है, स्ट्रिंग कनेक्टेड है, स्ट्रिंग से इस तरीके से तीन मास कनेक्ट हो गए, दो हवा में है, एक रखा हुआ है कहां पर आपका टेबल पर। हाँ जी चलिए चलिए, हम्म देखिए अब मैंने कह दिया M two is greater than M one है, M two is greater than M one है बेटा, यानी कि मैंने कह दिया कि ये वाला तो नीचे जा रहा है, ये वाला आगे जा रहा है और ये वाला ऊपर जाएगा। समझ में आ गई बात? ये इधर जाएगा, ये आगे जाएगा, ये अपवर्ड डायरेक्शन में मूवमेंट होगी इसकी, ठीक है। चलिए साहब बात हो गई। और आपसे वही ए पूछा गया, क्या पूछा गया? ए पूछा गया। तो ए कैसे निकालोगे? ट्रिक से। देखो बेटा, ट्रिक ट्रिक ट्रिक, ए की ट्रिक वही है, resultant force divided by total mass. ये लो साहब, ना एफबीडी बनानी, ना कोई इक्वेशन बनानी और ना उनको सॉल्व करना। इसको लगाओ। M1 वाले पर कौन कौन से बल लगेंगे? M1 वाले पर एक तो लगेगा बेटा M1G नीचे की ओर। यहां पर मैंने कह दिया टेंशन T1 है, तो जितनी टेंशन इधर लगेगी उतनी इधर लगेगी, क्योंकि रस्सी समान है। लेकिन बेटा इधर की तरफ टेंशन T1 नहीं लगेगी, इधर हो जाएगी T2, इधर हो जाएगी T2। आप कहोगे गुरुजी T2 क्यों? तो बेटा रस्सी चेंज हो गई, ये एक रस्सी से जुड़े हैं, ये दोनों एक रस्सी से जुड़े हैं, तो रस्सी चेंज होने के कारण इधर टेंशन मैंने अलग कर दी, तनाव बल अलग कर दिया, T2 कर दिया। ठीक है, क्लियर है? ये जितने भी महारथी अगर YouTube पर पढ़ने में इंटरेस्टेड नहीं है तो फिर सीधा सीधा मैं ऐप में पढ़ाना चालू कर दूंगा, ठीक है। ध्यान से देखते रहो इन चीजों को, है ना। जोश में तो आते हैं, थोड़ी देर पढ़ने के बाद फिर भागते हैं धतूरे। हाँ, ऐसे पढ़ो, ऐसे क्वालिफाई करोगे क्या तुम? घी का पुआ समझ रखा है कि गप देने से अंदर। हाँ जी, दो दो पेज में सॉल्यूशन देखोगे, किसी बुक में जाओगे ना इनके, और यहाँ दो दो लाइन में आंसर निकालना सिखा रहा हूं, और फिर भी देखो।
चलिए देखो इधर, तो ए बराबर resultant force divided by total mass, यही लगाना है। अब इस पे बल देखो, इस पर एम टू जी नीचे की ओर लगेगा, सबको पता है। इस पर और कोई बल लगेगा? नहीं लगेगा। नॉर्मल रिएक्शन लगेगी? नहीं लगेगी। हवा में, हवा में कोई अविलंब प्रतिक्रिया नहीं होती। इस पर नॉर्मल रिएक्शन नहीं लगेगी। अब इस पर देखो, इसका वेट फोर्स एम जी नीचे, और इस पर नॉर्मल रिएक्शन लगेगी क्योंकि ये तल पर है। ये लगा दी मैंने इस पर नॉर्मल रिएक्शन आर, क्योंकि ये प्लेन पर है। लग गई बेटा आर ऊपर की ओर, ठीक है। सर जे क्या चल रहा है, जो जुड़ेगा नहीं वो ऐसे ही चलेगा बस अब, है ना, टाइम से जुड़ा करो। तो नॉर्मल रिएक्शन इस पर ऊपर की ओर लग गई साहब, देखो लग गई। चलो अब अपन की ट्रिक लगाते हैं अपन तो, है ना, लगा दे क्या। तो सबसे पहले देखो ये बल तो मैंने इसलिए लगा के दिखाया, कोई बेसिक मेथड जो पहले बताया मैंने एफबीडी बना करके इक्वेशन बना करके करना, अगर कोई उससे करे, इसलिए मैंने सारे बल लगा करके दिखाए हैं, बाकी जरूरत नहीं है। टी टू इसको हटा देंगे, इसको हटा देंगे, हटा दो, हटा दो, हटा दो, ये हट गई, टी वन भी हट गई, ये भी हट गई, ये हट गई साहब। कोई कहेगा क्यों हटी, कारण बता चुका हूं। जितनी टी वन नीचे लग रही है उतनी ऊपर लग रही है, मैग्नीट्यूड सेम है, अपोजिट इन डायरेक्शन, हटा दो। इसको हटा दिया, इसको हटा दिया, इसको हटा दिया, इसको हटा दिया, चारों टेंशन हट गई। और क्या हट गया, एम जी हट जाएगा, आर भी हट जाएगा, नॉर्मल रिएक्शन और आर, क्योंकि आर बराबर एम जी होगा कि नहीं होगा, तो इनका भी इसकी मोशन पे कोई इफेक्ट नहीं होगा, इसकी गति पर कोई प्रभाव नहीं होगा बेटा जी। तो आर और एम जी को भी हटा दो। अब बचा क्या, अब बचा क्या, हाँ Physics ही पढ़ा रहा हूं भाई मेरे, Physics ही पढ़ा रहा हूं, हाँ जी ठीक है। तो आर और एम जी भी हट जाएँगे क्योंकि दोनों एक दूसरे को संतुलित कर देंगे, इक्विलिब्रियम स्टेट में ले आएँगे, जितना एम जी है उतना ही आर है। क्लियर है? चलो साहब, इसके बाद में अब कौन से बल बचे, अब कौन सा बल बचा, एक तो मारती हो ये बचा, और एक कौन सा बचा, ये वाला बचा, और कुछ बचा क्या, नहीं बचा। एक एम वन जी बचा, एक एम टू जी बचा, ये दो ही बचे, बाकी तो सारे हट गए। तो रिजल्टेंट फोर्स कैसे निकालेंगे, रिजल्टेंट फोर्स कैसे निकालेंगे बेटा, जा किधर रहा है, जा किधर रहा है, किधर जा रहा है, ये नीचे जा रहा है, ये ऊपर जा रहा है, तो रिजल्टेंट फोर्स आएगा M two G minus M one G, यही तो आएगा।
इसमें से इसको घटा दो, divided by total mass M one plus M two plus M. अब कई मारती यहां भी गलती कर जाते हैं, M one plus M two लिख जाते हैं। अरे नहीं, कुल द्रव्यमान में टोटल मास में तो तीनों का ही आएगा महाराज, तीनों का ही आएगा, तो तीनों को जोड़ देना है। तो ये जोड़ दिया बेटा तीनों को, M two G minus M one G upon M one plus M two plus M, ये आ गया ए, ये आ गया ए। क्वेश्चन देख लेना नोटबुक में, आ, बुक में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख लेना। एम वन एम टू जो है आपको, एम वन एम टू जो है बेटा, एम वन एम टू और एम गिवन होता है, ए पूछेगा, ये रखा आंसर निकाल लिया। फॉर्मूले मत रटने लग जाना कि गुरुजी ऐसा पैटर्न आएगा ना तो हम रट लेंगे, ये वाला लगा देंगे। अरे रटना नहीं है Physics में, नीट और एम्स के लिए बेटा Physics रट नहीं सकते आप, कोई जरूरी थोड़ी है यही आए। इसमें एक और रस्सी लगा के नीचे एक और लटका दिया फिर क्या करोगे, इसलिए कंसेप्ट समझना है। ये किसी बुक में नहीं लिखे हुए हैं, ये भी बता दो, दुनिया कोई सी बुक उठा लेना, ये बुक में नहीं है, ये खुद के इजाद किया हुआ मेथड है मेरा, ये वाला, ये जो निकाल रहा हूं ना मैं, ये, ये खुद का इजाद किया हुआ मेथड है, ठीक है। एम जी बराबर मास इन ग्राम है क्या? अबे नालायक वेट फोर्स है। फायर किंग कौन है ये? बिल्कुल गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। <laughs> हाँ जी ठीक है, तो इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो कर लोगे मेरे लाल पीले हरे नीलो, कोई दिक्कत है क्या? नहीं है ना? समझ में आया, मजा आया? हाँ जी मजा आया। और करवा दे क्या कुछ इसमें? हाँ और करवाएं? देखो हाँ एक चीज और बता देता हूं, एक चीज और, एक चीज ये बेटा कि अब कई बच्चे कह रहे होंगे सर हम घर पे जो है, जैसे पहला मैंने बेसिक मेथड बताया था जो बुकों में लिखा हुआ होता है, अगर हम उससे करना चाहे तो हमको एफबीडी भी बनानी पड़ेगी, इक्वेशन भी बनानी पड़ेगी। तो मैं बेटा एफबीडी और इक्वेशन और बना देता हूं तुम्हारे लिए, ताकि तुम उसको भी सीखते रहो साथ के साथ। देखो जैसे एम वन वाले की बनाओगे तो एम वन जी नीचे, टी वन ऊपर, ठीक है, और एसिलेशन ए से ये ऊपर जा रहा है। पहले वाले की एफबीडी बना रहा हूं, इस वाले की, तो यहां से इक्वेशन क्या बनेगी, T one minus M one G बराबर एम वन ए। सिखा चुका हूं कैसे बनेगी, ठीक है। दूसरे वाले की यदि एफबीडी बनाओगे एम टू वाले की, तो देखो T2 ऊपर लग रहा है, इधर देखते रहो डायग्राम में, M2g नीचे लग रहा है और ए त्वरण से नीचे जा रहा है। तो यहां पर इक्वेशन क्या बनेगी, M2g माइनस टी टू बराबर एम टू ए। ये दूसरे की इक्वेशन बनेगी। ये मैं क्यों बना के दे रहा हूं आपको, ताकि ये मेथड भी आपको आए, क्योंकि एग्जाम में मान लो ये वाले अगर आपको भूल गए तो दूसरा मेथड ये भी है जिससे आप सॉल्व करके कर सकते हो, जो बेसिक मेथड होता है जो बुकों में लिखा हुआ होता है, ठीक है। अगर तीसरे वाले की एफबीडी बनाओगे इस एम वाले की, तो जरा देखो कैसे बनाओगे, इस एम वाले की कैसे बनाओगे, एम वाले की ऐसे बनाओगे बेटा कि देखो ये एम मास की बॉडी, इस पर इधर कौन सा बल लग रहा है, टी टू, देखो ऊपर, इस पर इधर की तरफ कौन सा लग रहा है, टी वन, ये लग रहा है देखो ये टी वन और ये इधर लग रहा है टी टू, तो ये टी वन और जा किधर रहा है बेटा, आगे की ओर। तो यहां पर इक्वेशन क्या बनेगी, T two minus T one बराबर एम ए, ठीक है। ये बेसिक मेथड है बेटा, शॉर्ट ट्रिक से तो निकाल ही लिया अपन ने, ठीक है। तो यहां पर ये इस तरीके से तीन एफबीडी बनती है, तीन इक्वेशन बनेगी, तीनों इक्वेशनों को, तीनों इक्वेशनों को बेटा क्या कर देना, जोड़ देना, अपने आप ए का फॉर्मूला ये बन जाएगा। अगर कोई घर पे ट्राई करना चाहे तो करके देख लेना, इन तीनों इक्वेशनों को आप जोड़ोगे तो ए का फॉर्मूला ये ही आ जाएगा। समझ में आ गई बात, क्लियर है? क्लियर है सर? मुझे नहीं आया, प्लीज मेरी Physics अच्छी कर दीजिए ना। बेटा बाबा रामदेव की गुट्टी नहीं है मेरे पास कि तेरे को पिला दूं। डेली क्लास में जुड़, डेली देख, डर अंदर का निकाल दे, है ना। एक ही चीज मोटिवेशन, देखो सबसे जिंदगी में सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट होता है ये पूरी प्रैक्टिकल लाइफ में ध्यान रखना। ये पढ़ने में ही नहीं है, ये आपकी जो डेली लाइफ है उसमें भी आप ध्यान रखना बेटा। आपका ये जो कॉन्फिडेंस है ना, ये जिगरा, वो मैं देखता हूं सोर्स रील में आता है कि अगर जिगरा नहीं कांपा तो पूरी दुनिया कांपेगी, वो होना चाहिए। कॉन्फिडेंस मैटर करता है Physics में। कई बच्चे कहते हैं Physics से डर लगता है, ये Physics ही पढ़ा रहा हूं मैं, मुझे तो कभी दस साल में इसने खाया नहीं, मैं तो पढ़ा रहा हूं आज भी, आपको भी नहीं खाएगी। अपने अंदर ये पैदा कर लो, आई कैन डू इट, मैं कर सकता हूं। आप Physics भी पढ़ लोगे, आप दुनिया के सारे काम कर लोगे, मैं सच बता रहा हूं, ठीक है। और एक चंद लाइन, आज पहली बार जो है बहुत दिनों बाद, पंद्रह बीस दिन हो गए क्लास लिए हुए, अजीब सा लग रहा है सब कुछ, ऐसा लग रहा है जाने इस जगह पे तो मैं कुछ पढ़ाया ही नहीं था पहले, आज ऐसा फील हो रहा है मुझे, ठीक है। कई दिनों बाद लौटा हूं तो इसलिए, लेकिन अपने अंदर एक ही चीज को डाल लेना बेटा, है ना। कर पाओ नहीं कर पाओ वो अलग बात है, सक्सेस मिले नहीं मिले अलग बात है, लेकिन हम मेहनत ना करें ये तो गलत बात है। तो मेहनत तो करनी है। जब एम आपका बड़ा है तो भाई साहब सोच भी बड़ी रखनी पड़ेगी, जिगरा भी बड़ा रखना पड़ेगा। और इसके लिए एक बात ध्यान रख लेना कि अपने अंदर रोज एक लाइन बोला करो। क्या लाइन बोला करो? ठीक है, कि दुनिया जिन तूफानों से डरती है, दुनिया जिन तूफानों से डरती है, उन तूफानों में हम कपड़े सुखाते हैं। समझ में आ गई बात? ये अंदर डाल लो, मैं भी डाल रहा हूं। और ये जवाब उन लोगों को है, कई दिनों से मैं देखता रहा Gs Planet पर जो है बहुत ट्रोल किया गया, क्योंकि मैं नहीं था, मैं नहीं था ना, इसलिए उन्होंने ट्रोल किया। जवाब सबको मिलेंगे। जो हरकतें आपने 15-20 दिन की है, कई महारथियों को आज यहीं से संदेश दे देता हूं, है ना, कि गलती आपने की है, 15-20 दिन आपने सोचा कि अब बोलने वाले तो गए, अब वो तो घर हैं, अब वो क्या कर सकते हैं, तो आपने बहुत ट्रोल किया Gs Planet को, एक एक चीज का जवाब मिलेगा आपको, ठीक है। तो और उनको लिए, उनके लिए ही है ये बात कि जिन तूफानों से तुम डरते हो ना, उनमें हम कपड़े सुखाते हैं। समझ में आ गई बात? तो ये Gs Planet है। और बेटा वो आपको अंदर अपने जो है आग पैदा कर लेनी है, सब्जेक्ट आसान लगेगी, पढ़ने में आसानी रहेगी, ठीक है। नीट में Physics आती है क्या सर जी? यार तू तो वास्तव में पहले बेटा तू और किसी चीज को देख, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, शाबाश, क्लियर बेटा? चलो समझ में आ गया ना। तो ये बेटा इस तरीके से एफबीडी बना करके पिछले वाले में भी देखो, अगर इसमें आप एफबीडी बनाओगे ना, इसमें, इसमें पिछले वाले में देखो, अगर इस वाले की आप बनाना चाहो तो मैं इसकी भी बना देता हूं, इसकी भी बना देता हूं साहब। देखो पिछले वाले में अपन ने बनाया नहीं था, सीधा शॉर्ट ट्रिक से निकाल दिया था। इसमें भी अगर M1 वाले की बनाओगे तो देखो इस पर टेंशन टी आगे लग रहा है, आर ऊपर लग रहा है, M1G नीचे लग रहा है, यही तो लग रहा है, आर M1G T आगे लग रहा है और ए त्वरण से ये आगे जा रही है। तो यहां पर देखो, यहां पर आर बराबर तो M1G हो गया, ठीक है, और अगर इसकी इक्वेशन बनाओगे तो ये दोनों तो बराबर होगी, पीछे कोई बल लग नहीं रहा, बैकवर्ड डायरेक्शन में कोई फोर्स है नहीं, तो ये जो टेंशन टी है यही इसको आगे लेके जाएगा, तो टी बराबर क्या आ जाएगा बेटा, एम ए। तो यहां पर इक्वेशन इसकी ये बनेगी, पहली एफबीडी और इक्वेशन ये बनेगी। और अगर इसकी बनाने जाओगे दूसरे की एम टू जी वाले की, तो ये एम टू वाला हो गया।
ये एम टू जी नीचे की तरफ, ये टेंशन टी ऊपर की तरफ और ये एसिलेशन ए नीचे की तरफ। तो यहां पर इक्वेशन क्या बनेगी, इसकी पहले भी बना चुके हैं, M two G minus T बराबर एम टू ए। जा किधर रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है, तो कौन ज्यादा, एम टू जी ज्यादा, किससे ज्यादा, टी से ज्यादा, कितना ज्यादा, रिजल्टेंट के बराबर, यानी एम टू ए के बराबर। क्लियर है? तो पिछले वाला क्वेश्चन जो किया था उसमें अगर बेसिक से करने जाओ तो एफबीडी ये बनेगी, इक्वेशन ये बनेगी, दूसरे वाले के एफबीडी ये बनेगी, इक्वेशन ये बनेगी, बन गई आपकी दो इक्वेशन, ठीक है। और फिर दोनों को क्या कर देना, जोड़ देना, अपने आप ए का फॉर्मूला ये आ जाएगा। ये बेसिक मेथड है जो कहां मिलेगा, बुकों में मिलेगा, और ये शॉर्ट मेथड है, ये शॉर्ट मेथड है जो अपन ने इजाद किया। और आपको, आपको जो सीखना है वो इस वाले से सीखना है, क्योंकि आपका टाइम बहुत बच जाएगा इससे। ये काम करने जाओगे बहुत टाइम लगेगा, इससे दो लाइन में आपका आंसर बढ़ जाएगा। अरे फायर पिंग किंग आती है बेटा, Physics आती है, ठीक है। तो आपस की चर्चाओं को बंद रखो, इधर देखो, क्लियर हो गई बात। तो ये तीन क्वेश्चन अपने हो गए। अब एक क्वेश्चन और कराता हूं आपको, देखेगा देखिएगा, आईआईटी का क्वेश्चन करा रहा हूं बेटा, आईआईटी का, सीधा सीधा लो। आईआईटी में आया था एक क्वेश्चन, बुक खोल के देख लेना, ठीक है। और देखो तुम कितने आसानी से इसको कर लोगे अगर तुमने ध्यान से क्लास को पढ़ा है अभी तो। आईआईटी में आया था ये क्वेश्चन, ठीक है। M1, M2 और M3 है ना, तीन मास है, तीन द्रव्यमान है, और ये तीनों ये दो रस्सियों से जुड़े हुए हैं, और आपने M3 वाले पर 120 न्यूटन का बल लगा रखा है, और आपको इनकी वैल्यू भी गिवन होती है। M1 की वैल्यू मैंने कह दिया 20 किलोग्राम है, M2 की वैल्यू कितनी है बेटा, कितनी है, 40 किलोग्राम, और M3 की वैल्यू कितनी है बेटा, 60 किलोग्राम। क्वेश्चन देखिएगा ध्यान से, M1, M2 और M3 तीन मास हैं, कितने के, एक 20 का, एक 40 का, एक 60 का, तीनों रस्सी की सहायता से जुड़े हुए हैं, और 120 न्यूटन का बल इस M3 वाले पर लगा रखा है। वो ये रेलगाड़ी वाला सिस्टम है, ये इंजन पे लग गया बल और ये डिब्बे चल रहे हैं पीछे, कनेक्टेड आपस में है।
अब आपसे इस क्वेश्चन में पूछा क्या गया था, जब ये क्वेश्चन आया था तब इसमें आपसे त्वरण पूछा गया था, एसिलेशन, और दूसरी यहाँ पर जो टेंशन लगेगी इस रस्सी में, इस स्ट्रिंग में T1 और T2, तो T1 और T2 के मान आपसे पूछे गए थे, ठीक है। देखो बेटा, ए त्वरण से ये आगे जाएगा, ये भी ए त्वरण से, ए एसिलेशन से आगे, ये भी ए एसिलरेशन से ही आगे जाएगा, ठीक है। तो आपसे ये तीन वैल्यू पूछी गई थी, ए, टी वन और टी टू की। क्लियर है, समझ में आ रहा है? सर ये फ्रिक्शन वाली रफ सरफेस का कंसेप्ट बेटा अभी अपन स्मूथ सरफेस पे पढ़ रहे हैं, ठीक है। यही सारे पैटर्न में फ्रिक्शन पे भी पढ़ाऊँगा आपको, ठीक है, लेकिन पहले यहाँ पर एक बार कंसेप्ट बन जाए, उसके बाद वहाँ पर अपन जो है फ्रिक्शन भी ऐड कर देंगे। फ्रिक्शन वाले में कोई अंतर नहीं है ज्यादा, है ना। पहले स्मूथ वाली पढ़ा देते हैं, फिर फ्रिक्शन वाली भी पढ़ा देंगे आपको। फ्रिक्शन वाली भी पढ़ाएँगे, इंक्लाइंड प्लेन यानी कि नत्तल पर भी पढ़ाऊँगा बेटा, नत्तल पे भी, नत्तल पे भी घिरनी लगा के पिंड को गति कराने वाला वो पैटर्न भी आपको सब कुछ बताऊँगा, आप देखते रहो बस। चलिए, अरे आईटीआई नहीं है फायर किंग, मैं तुझे ब्लॉक कर दूँगा, बकवास मत मार, तू मजे ले रहा है। हाँ, आईटीआई में Physics भी आती है, अबे आईआईटी कह रहा हूँ धतूरे। हाँ जी, हाँ जी, तो यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ए पूछा गया, टी वन और टी टू ये पूछे गए, ठीक है। अब इसमें कैसे निकालोगे, कई बच्चे डर जाते हैं, आईआईटी का क्वेश्चन है और अभी देखो एक सेकंड में आंसर आएगा तुम्हारा। सबसे पहले बेटा वही ट्रिक से निकाल रहे हैं अपन ए, ए किससे निकालेंगे, रिजल्टेंट फोर्स एफ बराबर एम ही तो होता है, तो एफ बाई एम लिख दो आप तो, डिवाइडेड बाय टोटल मास। तो यहाँ पर देखो मैंने क्या कहा बेटा, ट्रिक जब लगाओ तो टेंशन टी वन टी टू को हटा दो, हटा दो भाई, हटा दी, टेंशन टी वन और टी टू दोनों हटा दी, ठीक है। अब और कौन सा बल बचा, इस पर और बल कौन कौन से लगेंगे, देखो ये एम वन जी नीचे लगेगा, ये नॉर्मल रिएक्शन एन वन, ऐसे ही इस पर, क्योंकि तल पे रखे नहीं, ये एम टू जी नीचे लगेगा, नॉर्मल रिएक्शन एन टू ऊपर की तरफ, ये इस पर M three G weight force नीचे लगेगा, ये नॉर्मल रिएक्शन एन थ्री ऊपर की ओर लग गई। लेकिन बेटा ये आपस में सारे क्या होंगे, बराबर, है ना। क्वेश्चन तो ये है अपना, सॉल्यूशन इधर लिख देता हूँ। एन वन बराबर एम वन जी होगा, एन टू बराबर एम टू जी होगा, ठीक है, और एन थ्री नॉर्मल रिएक्शन बराबर एम थ्री जी होगा, यही होगा बेटा, ठीक है। तो इनका तो कोई इफेक्ट आएगा नहीं मोशन में, भार बल यानी वेट फोर्स और नॉर्मल रिएक्शन, इनका तो कोई इफेक्ट आएगा नहीं।
ठीक है, अरे बातें मत करो, इधर ध्यान दो, ठीक है। तो ये तीनों तो बराबर की हो गई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। अब बल कौन सा बचा बेटा? केवल ये बचा, और कोई बल बचा क्या? नॉर्मल रिएक्शन वेट फोर्स तो एक दूसरे को संतुलित कर दिए, टेंशन टी वन टी टू अपन ने हटा दी, नेग्लिजिबल कर दी। अब बल कौन सा बचा? केवल 120 न्यूटन वाला। तो ये 120 divided by total mass, total mass कितना बेटा? 20 40 60 यानी 120। तो ए का मान कितना आ गया? 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये लो, बात समझ में आ गई क्या? आईआईटी का क्वेश्चन एक लाइन में आंसर। अगर कंसेप्ट है तो, अगर कंसेप्ट है तो आप जो है एक लाइन में आंसर निकाल लोगे। ये सब तो हो गए बराबर के, और जो है टी वन टी टू अपन ने हटा दिया तो एक ही बल बचा 120 न्यूटन, जिससे ये सब पूरा सिस्टम पूरा निकाय आगे जाएगा। तो रिजल्टेंट फोर्स आपका 120, टोटल मास 120, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी आ गई? 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ गई। तुमने जो पढ़ा है उससे आईआईटी का क्वेश्चन ठोक दिया है, और क्या चाहिए तुमको बताओ? हाँ तुम्हारे भी आगे आंसर एक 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 एक। समझ में आ गई बात? क्लियर? चलो अब और क्या निकालना है? टी वन और टी टू और निकालना है, है ना। तो टी वन टी टू निकालने के लिए एफबीडी बना लेना। कैसे बना लेना जरा देखो। ये एम वन मास वाली बॉडी, इस पर टी वन इधर लग रहा है, लग रहा है कि नहीं लग रहा? देखना देखना भाई, टी वन इधर लग रहा है ना, और एन वन और एम वन जी नीचे लग रहे हैं। देख लिया? देखो ये एन वन और ये एम वन जी, ठीक है, और जा किधर रहा है ये इधर। समझ में आ गई बात? तो यहां से एन वन बराबर तो एम वन जी हो गया, तो इसका तो कोई लेना देना है ही नहीं, इसको तो हटाओ। जब फ्रिक्शन पे बात करेंगे ना, फ्रिक्शन पे, तब ये एम वन जी और नॉर्मल रिएक्शन काम आएगी आपके, ठीक है। तो एन वन और एम वन जी ये तो बराबर, इनको तो हटा दो। अब जा किधर रहा है ये आगे की तरफ, तो टी वन बराबर एम वन ए लिख दूं क्या? ये टी वन के कारण ही तो आगे जाएगा। जरा डायग्राम देखो और इमेजिनेशन रखना इस चैप्टर में, ज्यादा समझ में आएगा। टी वन इधर लग रहा, आगे की तरफ ही जा रहा है यहां पर, तो इस स्थिति में बेटा टी वन बराबर एम वन ए आ गया, तो टी वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी? एम वन कितना दे रखा था? एम वन दे रखा था आपको कितना? 20, और ए कितना? 1, तो कितना आ गया? 20 न्यूटन।
ये T1 आ गया साहब, ठीक है। अब दूसरा क्या निकालना है, T2। अरे T1 समझ में आया कैसे निकाला, कि आगे की तरफ जा रहा है, T1 आगे की तरफ लग रहा है, एसिलेशन भी इधर की तरफ है, तो T1 बराबर M1 इक्वेशन बनेगी। M1 की वैल्यू गिवन थी, A की वैल्यू हम निकाल चुके हैं 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो यहां से 20 न्यूटन आ गया। क्लियर है सर, क्लियर है सर, क्लियर है सर, ओके ओके ओके, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। T1 बराबर 20, बहुत बढ़िया माहिरा, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए इसके बाद दूसरा, दूसरा आपको क्या निकालना है बेटा जी, दूसरा क्या निकालना है आपको, T2 निकालना है। अब T2 के लिए चाहे M2 की एफबीडी बना लेना, चाहे M3 की, किसी से भी निकाल लेना, दोनों से आंसर बराबर आएंगे। मैं दोनों से ही निकाल के बता देता हूं। सबसे पहले मैं बेटा M2 वाले से निकाल रहा हूं, किससे, M2 वाले से। देखो कैसे, देखो जी देखो कैसे, ये M2 वाला हो गया, इस पर देखो कौन कौन से बल लग रहे हैं, थोड़ा सा मिनिमाइज कर देता हूं ताकि दिखता रहे। M2 वाले पे देखो आगे की तरफ T2 लग रहा है, पीछे की तरफ T1 लग रहा है, ऊपर की तरफ नॉर्मल रिएक्शन है, नीचे की तरफ M2G है। दिख गया सबको? आगे T2, पीछे T1, ऊपर N2, नीचे M2G, यही है। देखो तो ये N2, ये M2G, यहां पर T2, यहां पर T1 लग रहा है बेटा। और जा किधर रहा है ये, T2 वाले की तरफ, इधर ही जा रहा है फॉरवर्ड डायरेक्शन में। तो यहां पर देखो बेटा N2 बराबर तो M2G हो गया, इसको तो हटाओ दोनों को, है ना। जब रफ सरफेस पे बात होगी, खुरदरी सतह पर होगी, तब अपन जो है इन दोनों को इंक्लूड करेंगे, नॉर्मल रिएक्शन को और वेट फोर्स को। तो इनको तो हटाओ। और इधर देखो भाई, जा किधर रहा है, आगे की तरफ, तो इधर से इक्वेशन क्या बनेगी, T2 माइनस T1 बराबर M2A। ज्यादा कौन सा T2, जा इधर रहा है ना, किससे ज्यादा, T1 से, कितना ज्यादा, रिजल्टेंट M2A के बराबर। तो यहां से T2 बराबर कितना आएगा, T1 प्लस M2A, और T1 की वैल्यू कितनी आई बेटा, 20, कितनी आई, 20। M2 की वैल्यू कितनी है बेटा, 40। M2 की वैल्यू कितनी है, 40 थी ना, देखो वहां पे M2 की वैल्यू कितनी है, 40, और A की वैल्यू कितनी, 1, तो कितना आएगा बेटा, 60 न्यूटन। कितना आएगा बेटा, 60 न्यूटन। तो T2 की वैल्यू कितनी आ गई, 60 न्यूटन। बिल्कुल माहिरा का आंसर सही आ रहा है, 60, बिल्कुल 60। नीतू 40 नहीं बेटा, 60 आएगा, ठीक है। देखो इधर समझ में आ गया। अब कोई तो ये कहे नहीं गुरुजी मैं तो दूसरे वाले से नहीं निकालूं, मैं तो इस तीसरे वाले से निकालूंगा T2, क्योंकि T2 यहां भी तो है सर, इस M3 वाले पे पीछे लग रहा है ना T2, तो मैं तो इससे निकालूंगा गुरुजी। निकाल ले बेटा, उससे निकाल के बता देते हैं, ले बेटा सेम आंसर आएगा, इधर देख इधर देख, देख, अगर M3 वाले की एफबीडी बनाते हो तो M3 वाले पर देखो 120 न्यूटन तो इधर लग रहा था और T2 इधर लग रहा है और M3G नीचे लग रहा है और नॉर्मल रिएक्शन N3 ऊपर लग रही है, जा इधर रहा है, यही तो है। देख लो चाहो तो दिखा देता हूं एक बार डायग्राम में, दोबारा से दोबारा से दिखा देता हूं। T2 पीछे की तरफ, 120 न्यूटन आगे की तरफ, N3 ऊपर और M3G नीचे, यही है। चलिए साहब, चलिए चलिए चलिए। तो अब यहां पर, यहां पर N3 बराबर तो M3G हो जाएगा, तो इसको तो वही नेग्लिजिबल कर देना है, इसको तो हटा देना है, है ना। ध्यान रखना ये काम तो आएगा अपने, लेकिन कब आएगा? जब रफ सरफेस पर होगी। स्मूथ सरफेस की जगह बॉडी कहां रखी होगी? रफ सरफेस पर, खुरदरी सतह पर रखी होगी, तब ये काम आएगा, तब तक काम नहीं आने वाला, ठीक है। अब इक्वेशन बनाओ, जा किधर रहा है? इधर, बैकवर्ड डायरेक्शन में ये है, तो यहां से इक्वेशन क्या बनेगी? F minus T two equal to M three A, यही बनेगा। F माइनस टी टू बराबर एम थ्री ए, तो यहां से टी टू बराबर कितना आ जाएगा? F minus M three A, यही आ जाएगा। टी टू बराबर F minus M three A, और एफ कितना है बेटा? 120, ठीक है, माइनस एम थ्री की वैल्यू कितनी है? एम थ्री की, एम थ्री की 60 दे रखी है और ए की वैल्यू 1, तो यहां से देखो 60 न्यूटन, 60 न्यूटन, यहां से भी 60 न्यूटन आया है ना, और यहां से भी आपका 60 न्यूटन था, टी टू की वैल्यू 60 न्यूटन थी, यहां से तीसरी वाले से निकाला तो भी 60 आया। समझ में आ गई बात? तो ऐसा नहीं है कि आंसर अलग अलग हो जाएंगे, आंसर सेम ही रहेंगे। सिमरन बेटा पढ़ने पे ध्यान देख ले, हाँ आपकी कास्ट हमारे साइड की लग रही है तो कास्ट पे मत दे बेटा ध्यान, पढ़ने पे ध्यान दे, ठीक है। बिल्कुल 60 न्यूटन, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। प्रियांशी कुमार यादव बहुत बढ़िया, कई बच्चे बहुत सीरियस पढ़ रहे हैं, सही आंसर भी आ रहे हैं। अरे महारथी हो, पहली क्लास है ये मेरी और सीधा क्वेश्चन कहां कहां के कराए। अब जरा तुम्हारी कॉपी, कॉपी क्या मतलब कोई नोट, जो भी बुक है तुम्हारे पास में, उन बुकों में खोल के देखना कि आज जितने भी क्वेश्चन कराए पहली क्लास पे, कोई थ्योरी नहीं पढ़ाई, कुछ नहीं पढ़ाया, सीधे जो है जो एम्स और नीट में इस टॉपिक से बहुत क्वेश्चंस आते हैं, सीधे वहीं पे बात करी। और चौथा ही क्वेश्चन आईआईटी का ठोका है तुम्हारे सामने, चौथा ही क्वेश्चन। और इससे पहले जो किया है वो भी एग्जाम में आए हुए, नीट में पहला पैटर्न जो है ना, पहला पैटर्न जो मैंने पढ़ाया था आपको, ये सब आपके पास मिल जाएगा, पीडीएफ सेव कर दूँगा मैं, ठीक है। ये वाला जो पैटर्न मैंने आपको पढ़ाया था आप देख लेना, ये नीट में आया हुआ क्वेश्चन है, एम वन एम टू की वैल्यू गिवन होगी, ठीक है। बेसिक मेथड से बता दिया, शॉर्ट ट्रिक लगाना सिखा दिया तुमको, ट्रिक कैसे लगा के डायरेक्ट निकालना है, ये सब है ना, ये सब आई हुए क्वेश्चंस हैं। और अगर ये आप सीख गए तो मारती मौज हो गई तुम लोगों की। दो क्वेश्चन तो तुम्हारे वैसे ही सही हो जाएँगे बिल्कुल। बुक नहीं है तो एक बार प्रीवियस ईयर के पेपरों में, वैसे तो मैं भी खुद भी कराऊँगा पीवाईक्यू, ठीक है, क्योंकि ज्यादा थ्योरी थोड़ी पढ़ाऊँगा यूट्यूब पे, ठीक है, केवल सीधे पीवाईक्यू कराऊँगा, ऐप में चलती रहेगी ये क्लास तो। तो पीवाईक्यू में आपको यही क्वेश्चन कराऊँगा, तो आपको इसी तरीके से बेटा ट्रिक लगा करके निकाल लेना है। Physics का सबसे टफ पोर्शन होता है मैकेनिक्स का, और मैकेनिक्स में सबसे टफ चैप्टर होता है एनएलएम, जिसकी चर्चा अपन कर रहे हैं Newton's law of motion की। मैंने कोई लल्लू पल्लू चैप्टर नहीं उठाए, ये आप लोगों के उठाए हैं। <laughs> कोई बात नहीं। पीडीएफ बेटा Gs Planet classes jaipur के टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, है ना, समझ में आ गई बात, वहाँ से देख लेना। बिल्कुल पढ़ाई जाती है, बायो भी होती है, ठीक है। अब देखो, हाँ एस सी वर्मा है तो एस सी वर्मा में देख लेना बेटा, मिल जाएँगे, है ना। हाँ जी, एस सी वर्मा हो, डीसी पांडे हो, कोई भी बुक हो, यूएसएस हो, ठीक है, इरोडो लेकर के बैठे हो, सब मिल जाएगा और सब सारे क्वेश्चन सॉल्व कराएँगे आपको। टेंशन मत लो, आ गया हूँ वापस, अच्छे से Physics पढ़ेंगे। ये तो एक अभी ट्रेलर चल रहा है, अभी असली पिक्चर तो मैं दिखाऊँगा, लेकिन आप लोगों को जुड़ना है, डेली जुड़ना है बेटा, एक बात तो ये ध्यान रख लेना, ठीक है। दूसरी बात ये ध्यान रख लेना, जिन बच्चों ने अभी भी नीट का या एम्स का कोर्स परचेज नहीं किया है, वो नीट और एम्स का कोर्स परचेज कर लेना। प्राइस तो मुझे नहीं पता अभी क्या चल रही है, क्योंकि मुझे अभी कोई आइडिया नहीं था पंद्रह दिन से, ठीक है, वो तो आपको मिल जाएगा, है ना। नंबर आपके पास है ही थ्री डबल सेवन सेवन वाला नंबर, इस नंबर पे कॉल करना, है ना, लास्ट डिजिट इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस नंबर पे कॉल करके नीट और एम्स का कोर्स आप परचेज कर ले, क्योंकि आगे की जितनी भी क्लासेज होगी वो सब ऐप में होगी, यूट्यूब पर नहीं होगी, यूट्यूब पर क्लास नहीं होगी बेटा, ठीक है। तो आप ऐसा तो है नहीं कि यूट्यूब पर पढ़ते रहेंगे अपन, नहीं। आप जिन बच्चों ने अभी कोर्स परचेज नहीं किया है वो Gs Planet classes jaipur की ऐप डाउनलोड करके दोनों के कोर्स परचेज करके पढ़ाई चालू कर दो, क्योंकि नीट के लिए भी आपको कम से कम छह महीने, सिक्स मंथ चाहिए, है ना, और एम्स के लिए भी आपको तीन से चार महीने चाहिए, और इतना ही समय अपने पास बचा है। इसलिए बेटाओ आज ही ऐप डाउनलोड करके आज के आज जुड़ जाना, है ना। और देखो नीट और एम्स में सबसे ज्यादा रोल जो होता है वो Physics को लेकर के होता है। तो Physics अगर आपको मजेदार लगती है, समझ में आती है, और इसी तरीके से दो दो पेज के सॉल्यूशन वाले क्वेश्चन आप दो दो लाइन में करना चाहते हो, तो भैया जीएस प्लेनेट से आपको जुड़ना पड़ेगा।
ठीक है, क्लियर है, ध्यान रखना। सर आज ऐप में क्लास होगी क्या? नहीं, अब कोई क्लास नहीं होगी, ये यही पढ़ाया है आज अभी। अब जो है ऐप में क्लास देख लेंगे, लेंगे या नहीं लेंगे वो सब आपको बता देंगे, नोटिफिकेशन आ जाता है वैसे तुम्हारे पास। क्लियर है? तो इस बात का आप लोग ध्यान रखना, जुड़ जाना बेटा आज ही, लेट नहीं होना अब, ठीक है, क्योंकि लेट हो जाओगे तो फिर ये समय कम होता चला जाता है, और जब समय कम होता है तो फिर जो है मजा नहीं आता पढ़ने का, इसलिए अभी के अभी जुड़ जाना। और दूसरा, कल अपन इस पे और चर्चा करेंगे इंक्लाइंड प्लेन पर, नत्तल पे पढ़ाऊँगा बेटा, नत्तल पे। अभी तो देखो, अभी तो बंदर उछलेंगे इसमें, अभी तो पता नहीं क्या क्या होगा, ठीक है। तो जुड़ते रहना, डेली जुड़ना है, जो पहले से मेहनत करते आ रहे हैं, ठीक है, उनको लगातार जुड़ करके पढ़ना है। और कमेंट सेक्शन में जरूर बता के जाना कि कैसी थी ये क्लास, क्या मजा आया कि नहीं आया, ठीक है, ये जरूर बता देना जी। सर मजा आ गया पढ़ करके, धन्यवाद। ठीक है, चलिए कल फिर से अपनी मुलाकात होगी, ठीक है, और दोबारा से इसको देखना, जिन्होंने कोर्स परचेज नहीं किए वो कोर्स परचेज करना, क्योंकि अब हमें दोबारा से जल्दी जल्दी अब सारी चीजों को कवर करके अपना जो अगला टारगेट है नीट एम्स का वो पूरा करना है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए के जाइएगा कैसी थी ये क्लास, कैसा था ये सेशन। कल फिर मिलेंगे आप लोगों से, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।